Hello everyone, very welcome to Step Up Academy. मेरा नाम है Rahul Gurung और आज हम लोग यहां पर पढ़ने वाले हैं सीबीएसई के द्वारा जारी किए गए सैंपल पेपर्स को। ठीक है भाई साहब, तो भाई साहब यहां पर सैंपल पेपर्स को अगर आप सॉल्व कर लेते हैं तो ये मेरी गारंटी होने वाली है कि भैया इसके बाहर तो और कुछ भी नहीं आने वाला है, क्योंकि भाई एंटायर जितनी भी बुक है या आपका जो कोर्स है वो सारा का सारा कवर कर लिया गया है थ्रू इस पूरे के पूरे सैंपल पेपर्स के। ठीक है जी, और सैंपल पेपर्स को शुरू करने से पहले आपको जरा ये भी मैं बता देता हूं कि जैसे ये वीडियो आप पूरा देख लोगे, वीडियो खत्म हो जाएगा, अपलोड हो जाएगा, सॉरी, तो उसके बाद में इसी का जो पीडीएफ फॉर्म रहेगा सॉल्व किया हुआ वो आपको अवेलेबल हो जाएगा टेलीग्राम के चैनल पे। ठीक है, तो आप वहां से भी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। <clears throat> और भाई साहब ऐसा जो होता है ना, सिर्फ यहाँ पे Chemistry के लेक्चर में ही होता है, सिर्फ Chemistry वालों को ये फैसिलिटी होती है कि लेक्चर खत्म होने के बाद में उस लेक्चर का जो पीडीएफ रहता है जो कि आपको as a hand written notes के रूप में भी वहां पे मिल जाएगा। ठीक है जी, चलिए गाड़ी आगे बढ़ाते हैं। तो भाई साहब हमारे पास में अगर पेपर की बात कर ली जाए तो इस पेपर के रिगार्डिंग <clears throat> कंडीशन कुछ ऐसी है, 35 क्वेश्चन होने वाले हैं यहाँ पे, जिसमें 18 एमसीक्यूज होने वाले हैं, जिसमें आपका असर्शन रीजन भी इन्वॉल्व होगा। इसके अलावा सेक्शन बी में 7 very short answer type question होंगे, सी में 5 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होंगे जो कि 3 मार्क्स के होंगे। फिर उसके बाद में 2 केस बेस्ड स्टडी वाले क्वेश्चन होंगे 4 मार्क्स के। सेक्शन ई जो होगा 3 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होगा 5 मार्क्स का। ठीक है, और सभी क्वेश्चन करना कंपलसरी है जो कि हर बार लिखा जाता है, फिर भी क्या होता है छोड़कर आ जाते हो। चलो छोड़ो, कोई बात नहीं। देखिए जी क्वेश्चन पे आ जाते हैं direct. A correct electrochemical series can be obtained from potassium, calcium और ये फलाना ठिकाना पूरी सीरीज लेके रखी हुई है बाय इंटरचेंजिंग। तो इसमें से किसी एक को इंटरचेंज करा गया है जिससे कि यहां पे ये सीरीज को सही तरीके से लिखा जा सकता है। चार ऑप्शन है। ठीक है जी, अब देखो पूरी की पूरी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज आपके पास में देके रखी हुई है। शॉर्ट ट्रिक बता देता हूं याद करने के लिए क्या होगा। तो भाई साहब आप इसको ऐसे याद रख सकते हो, आलिया, इंग्लिश में लिख दूं, इंग्लिश में लिख देता हूं, इसमें इंग्लिश में ऐसे लिखना, आलिया के बाबा, फिर हिंदी में लिखना पड़ेगा आलिया के बाबा नहीं रे, आलिया के सरकारी बाबा कार ना मांगे अलमारी। ठीक है भाई साहब, इस तरह से आप इसको याद रख सकते हो। आलिया के सरकारी बाबा कार ना मांगे अलमारी। गाड़ी आगे भी होती है भैया, पर काम हमारा यहीं पर हो गया है, यहीं से पता चल जाएगा आपको। आलिया के रिगार्डिंग अपन बात करते हैं लिथियम, फिर उसके बाद में क्या आ जाएगा भाई, अरे लिथियम, पोटेशियम, सरकारी से आ जाएगा सीजियम, बेरियम, फिर आ जाएगा कैल्शियम, फिर आ जाएगा आपके पास में सोडियम, फिर आ जाएगा आपके पास मैग्नीशियम, और अलमारी में क्या आ जाएगा आपके पास में एल्यूमिनियम। तो अगर इसकी सीरीज को देखा जाए तो भाई साहब किसकी पोजीशन को चेंज करना पड़ेगा, एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम को। मैग्नीशियम पहले आता है और एल्यूमिनियम बाद में आता है। तो सही आंसर कौन सा हो जाएगा हमारे पास में, सी वाला। ये लो जी, ये क्या हो जाएगा आपके पास में करेक्ट आंसर सी। चलिए गाड़ी आगे बढ़ाते हैं। अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज और बीटा डी ग्लूकोपायरेनोज के अंदर कौन सा यहां पे चार में से फैक्टर पाया जाता है, इनांशियोमर्स, एनोमर्स, एपिमर्स और टॉटोमर्स। तो देखो भाई साहब, टॉटोमर्स और इनांशियोमर्स ये वाली कहानी तो कहीं से कहीं तक नहीं आती है, एपिमर्स भी कहीं से कहीं तक नहीं आती है। <clears throat> सही आंसर क्या होता है आपके पास में, एनोमर्स। क्यों? क्योंकि सर इनकी जो एक्टिविटी होती है, जो जो आपकी ऑप्टिकल एक्टिविटी होती है, सिर्फ एक कार्बन की पोजीशन में चेंज की वजह से होती है। एनोमर्स क्या होता है? एनोमर्स वो होता है जब कभी भी किसी एक कार्बन पे जो भी ग्रुप जुड़े हुए होते हैं, बेसिकली क्या होता है, H और OH जुड़ा होता है। तो एक कार्बन पे जब H और OH की पोजीशन जो होती है वो अल्टर हो जाती है, चेंज हो जाती है, तो वहां पर क्या होता है, एनोमर्स का फॉर्मेशन होता है। तो यहां पर भी वही है, अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज और अल्फा डी पायरेनोज आपके पास, सॉरी बीटा डी पायरेनोज, यहां पर क्या हो जाएगा आपके पास एनोमर्स का फॉर्मेशन हो जाएगा। नाउ थर्ड वाला क्वेश्चन, थर्ड वाले क्वेश्चन में हमारे पास में कुछ इस तरह का कंपाउंड दे के रखा हुआ है, जहां पर ये ऑक्सीजन का ऑक्सो ग्रुप बना रहा है और साथ ही साथ में आपके पास में क्या दे के रखा हुआ है, इस तरह का कोई कंपाउंड दे के रखा है। यहां से मैं थ्री हटा देता हूं, ये थ्री नहीं है, C H triple bond C करके रखा हुआ है। पहले स्टेप में आपके पास में आपने क्या मिला के रखा हुआ है, इथाइन मिला के रखा, और इथाइन में भी कार्बन पे नेगेटिव चार्ज है। दूसरे में आपने मिला के रखा हुआ है मिथाइल आयोडाइड। अब इस क्वेश्चन को जरा अच्छे से समझ लेना, क्योंकि इस क्वेश्चन के आना कुछ और आंसर चाहिए, परंतु ऑप्शन के अकॉर्डिंग जब मैं देखता हूं तो कुछ और आंसर आता है। जरा उस बात को भी हम लोग समझ लेते हैं। ठीक है भाई साहब, देखिए क्या कहानी होने वाली है। हमारे पास में जो कंपाउंड देके रखा हुआ है, ये कंपाउंड है C H three single bond C H single bond C H two.
oxygen and oxygen, ठीक है, ये कंपाउंड दे के रखा हुआ है। अब ऑब्वियस बात है कि जब आप इसको ब्रेक डाउन करते हो या जब आप इसको तोड़ते हो तो इसको तोड़ने के दो तरीके होंगे। या तो हो सकता है कि यहां पे ये जो ऑक्सीजन है यहां से इलेक्ट्रॉन ले ले, अगर इसने यहां से इलेक्ट्रॉन लिया तो आपके पास में एज अ रिजल्ट कंपाउंड क्या बन जाएगा, आपके पास कंपाउंड बनेगा C H three C H C H two, इधर आ जाएगा आपके पास में ओ नेगेटिव और यहां पर क्या आ जाएगा सी एच टू पॉजिटिव, ठीक है, एक ये रिजल्ट बन सकता है। या फिर अगर मैं बात करता हूं कि भैया एक रिजल्ट तो यहां पे ये भी बन सकता है सी एच सी एच टू, क्या कि अगर आपके पास में जो यहां पर बैठा हुआ ऑक्सीजन है इसने इलेक्ट्रॉन सपोज यहां से ले लिया, ठीक है, ऑक्सीजन क्यों लेगा, क्योंकि सर उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होती है, तो हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से अगर उसने यहां से इलेक्ट्रॉन को छीन लिया तो इस सिचुएशन पे क्या हो जाएगा सर, इस सिचुएशन पे हो जाएगा मेरे पास में सी एच थ्री, यहां पर आ जाएगा सी एच, यहां पर ऑक्सीजन और यहां पर क्या आ जाएगा आपके पास में सी एच टू आ जाएगा, ठीक है रे भैया, ये वाली कहानी हो जाएगी आपके पास में। ए, कुछ उल्टा कर दिया ना, ना हाँ उल्टा कर दिया रे भाई, बिल्कुल उल्टा कर दिया है। देखिए जी कहां आ जाएगा, ऑक्सीजन आ जाएगा यहां पे विथ नेगेटिव चार्ज और इसके ऊपर क्या आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। अगर मैं बात करता हूं कि दोनों में से सही कौन सा है, तो अगर देखा जाए सभी आंसर वांसर सबको हटा के इनके बारे में ना सोचते हुए, तो पता है सही आंसर कौन सा है, ये वाला है। कौन सा, ये वाला है। परंतु अगर इस वाले आंसर को मैं करेक्ट मानता हूं तो इस वाले आंसर के रिगार्डिंग मेरे पास में इस ऑप्शंस में से कुछ भी नहीं निकल रहा है, ये ध्यान रखो। यहां जितने भी ऑप्शंस देके रखे हुए ना, इसमें सेकंड पोजीशन पे क्या है, मिथॉक्सी ग्रुप है, जबकि यहां पर देखा जाए तो यहां थर्ड पोजीशन पे आ जाएगा अगर मिथॉक्सी आगे आता भी है तो। अब क्यों बोला जाता है सर इसको स्टेबल, क्योंकि सर यहां पर जो कार्बोकेटायन बन रहा है वो टू डिग्री में बन रहा है, जबकि यहां पर बात करते हो कार्बोकेटायन कहां बन रहा है, वन डिग्री में बन रहा है। तो हमको मालूम है ना कि टू डिग्री वाले कार्बोकेटायन क्या होते हैं, ज्यादा ही स्टेबल होते हैं, ठीक है, ऐसी कहानी होती है। परंतु समस्या क्या है कि जो ऑप्शंस आपको देके रखे हुए हैं वो ऑप्शंस इन्हें सेटिस्फाइड नहीं कर पा रहे हैं। अगर वो ऑप्शन इन्हें सेटिस्फाइड नहीं कर पा रहे हैं इसलिए इनको क्या कर देना है, हमें अभी साइड में रख देना है। साइड में जैसे इनको हम लोगों ने रख दिया, इस तरह का कुछ कंपाउंड मुझे यहां पे मिल रहा है अभी ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन छीनने की वजह से। अब मैं डाल देता हूं यहां पे रिएजेंट, ठीक है भाई साहब, कंट्रोल जी जी, ठीक है। अब मैं क्या कर देता हूं, यहां पे डाल देता हूं जो आपके पास में रिएजेंट था। रिएजेंट क्या दे के रखा हुआ था भैया हमारे पास में, रिएजेंट है मेरे पास में C H triple bond C, जिसके ऊपर आ रहा है नेगेटिव चार्ज। ऑब्वियस बात है ये नेगेटिव चार्ज वाला जो कंपाउंड होगा वो कहां पर अटैच हो जाएगा, वो यहां पे अटैच हो जाएगा। जैसे ये यहां पे अटैच हुआ कंपाउंड <clears throat> बन गया मेरे पास में C H three C H C H two C triple bond C H, ठीक है, ये बन चुका है। और साथ ही साथ में यहां पर क्या चल रहा है, oxygen with this negative charge, ठीक है। पहले वाले रिएजेंट का मैंने यूज कर लिया, अब दूसरे वाले पे बात करते हैं। दूसरा वाला क्या है, C H three I methyl iodide. अब क्या होगा सर, जब कभी भी मिथाइल आयोडाइड की बात की जाती है तो यहां पे आयोडीन जो होता है इसका नेचर कैसा होगा सर, नेगेटिव। मिथाइल का नेचर कैसा होगा, पॉजिटिव। तो ये क्या बनाएगा, ये आपके पास में बना देगा इलेक्ट्रोफिलिक ग्रुप, CH3 positive बना देगा ना, तो ये इलेक्ट्रोफाइल बन जाएगा। अब ये जो पॉजिटिव वाला है वो किसके पास जाएगा, इस ऑक्सीजन के पास में जाएगा। जैसे ये इस ऑक्सीजन के पास में जाता है तो मेरे पास में कंपाउंड क्या बन जाएगा सर, मेरे पास में कंपाउंड बनेगा CH3 CH, इधर पर क्या आ जाएगा आपके पास में, इधर पर आ जाएगा O, और CH3 क्या होता है, मिथाइल होता है, तो इसको यहां पर सिंबलाइज करने के लिए ME करके भी रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो इसको क्या कहा जाएगा, मिथॉक्सी ग्रुप कहा जाएगा। फिर उसके बाद में क्या आ जाएगा रे भाई, आगे आगे आ जाएगा मेरे पास में CH2, और यहां पर थोड़ी सी जगह को मैं कर देता हूं छोटा ताकि मेरे पास में ये लिखने के लिए जो इसका फाइनल प्रोडक्ट है ना उसके लिए जगह बच जाए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपके पास में C H three C H O M E C H two, और उसके बाद में और गाड़ी आगे बढ़ाई मैंने तो क्या बना, C H triple bond C H, ठीक है भैया, ये वाली कहानी बन गई। किसमें आ रहा है हमारे पास में answer, C H three C H O M E C H two C H triple bond C H. सही आंसर कौन सा हो गया हमारे पास में, डी वाला। तो बस रे भाई इतनी सी कहानी है। ध्यान रखना, कई बार अगर आप लोगों का बहुत अच्छा खासा लेवल है स्टडी का तो आप लोग इस बात में यहां पर आसानी से डिफरेंस निकाल सकते हो कि सर टू डिग्री वाले जो कार्बोकेटायन होते हैं they are more stable than primary या वन डिग्री वाले कार्बोकेटायन के। परंतु बात यह है कि जब चार ऑप्शन में उसका यूज ही नहीं किया गया है तो मैं जबरदस्ती उसको नहीं खींच सकता हूं। सो फॉर that reason मुझे यहां पर according to their given answer इस तरह से इसको चलाना पड़ता है। ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। चलो गाड़ी आगे बढ़ाते हैं। आगे गाड़ी बढ़ाने पर अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। Which of the following is used in photography plates. ठीक है, फोटोग्राफी प्लेट सबसे बेसिक क्वेश्चन, बहुत बार पूछा गया है कि फोटोग्राफी प्लेट में क्या किया जाता है, तो भैया वो चमकार करने के लिए, ठीक है, सामने वाले को चमकाने के लिए एजीबीआर का यूज किया जाता है। पहले होता था भाई, अभी नहीं होता है। अभी जो आप लोग फोटो रखते हो, पहली बात तो आजकल फोटो प्रिंट कराने का बहुत ही सिनेरियो कम ही हो चुका है। अधिकतर लोग क्या करते हैं, फोटो प्रिंट नहीं करवाते। अगर जो करवाते भी हैं तो अब होती है digital printing. So digital printing बहुत ज्यादा चीप पड़ती है एज कंपेयर टू पुराने वाले फोटोग्राफ्स के, क्योंकि वहां पर सिल्वर का यूज होता था, सिल्वर ब्रोमाइड का यूज किया जाता था। ठीक है भाई साहब, गाड़ी आगे बढ़ाते हैं। When alkyl halides with heated with silver ऑक्साइड के साथ में। देखो भाई साहब, अल्काइल हैलाइड क्या होते हैं आपके पास में? अल्काइल हैलाइड होते हैं आपके पास में आरएक्स। इस आरएक्स को <clears throat> जब कभी भी सिल्वर ऑक्साइड के साथ में रिएक्शन करवाया गया, सिल्वर ऑक्साइड क्या हो जाएगा मेरे पास में? Ag2O, ये हो जाएगा। अब देखो रिएक्शन बहुत आसान सी है। क्या आसान सी है सर? अगर मैं यहां पर दो अल्काइल हैलाइड ले लेता हूं तो मुझे पता है सिल्वर का नेचर कैसा होता है सर, हाईली पॉजिटिव। हेलोजन का नेचर कैसा होता है, हाईली नेगेटिव। तो होता क्या है, सिल्वर इस हेलोजन के साथ मिलकर सिल्वर हैलाइड का फॉर्मेशन कर लेगा। क्या बना लेगा? AgX का फॉर्मेशन कर लेगा। सिल्वर हैलाइड के क्या हो जाएंगे, प्रेसिपिटेट बन जाएंगे और वो नीचे चले जाएंगे। जैसे तुमने सुन के रखा होगा सिल्वर क्लोराइड, सिल्वर ब्रोमाइड, उसके प्रेसिपिटेट बन जाते, वो नीचे चले गए। अब क्या होगा, यहां पर दो अल्काइल ग्रुप फ्री हुए हैं, एक ऑक्सीजन फ्री हुआ है, तो यहां बन जाएगा R O R. R O R क्या कहलाता है सर? आर ओ आर कहलाता है मेरे पास में ईथर। तो आपके पास में क्या बन जाएगा भैया, आपके पास में ईथर बन जाएगा। ईथर कहां पर रखा हुआ है? ये डाइथाइल ईथर रखा हुआ है। ठीक है भैया, क्लियर हो गई बात। चलिए <clears throat> सिक्स्थ वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Which of the following is formed when benzaldehyde react with alcoholic potassium cyanide के साथ में? बेंजाल्डिहाइड क्या होता है रे भाई? बेंजाल्डिहाइड होता है बेंजीन ऐसा ऐसा ऐसा, और उसके ऊपर अल्डिहाइड कुछ ऐसा। ठीक है, इसकी रिएक्शन आपके करवानी है अल्कोहलिक पोटेशियम साइनाइड के साथ में। ठीक है, अगर आप लोगों ने हेलो अल्केन हेलो अरीन चैप्टर नहीं पढ़ा है तो भैया एक बार जाके उसका वन शॉट देख लेना। हेलो अल्केन हेलो अरीन में मैंने एक खास प्रोसेस आपको बता के रखी हुई है। एक होता है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, एक होती है एलिमिनेशन रिएक्शन। वहां पर मैं हमेशा यही बोलता हूं कि जब कभी भी सब्स्टिट्यूशन होता है तो हम एक्वस की बात करते हैं, एक्वस आयनिक कंपाउंड्स की बात करते हैं, जैसे aqueous potassium cyanide, aqueous potassium hydroxide. परंतु वहीं पे अगर मैं बात करता हूं अल्कोहलिक वाले की, तो अल्कोहलिक वाला क्या करता है, यहां पर एलिमिनेट करवाना चालू कर देता है, पर वो अल्कोहलिक बेस होते हैं या बल्कि बेस होते हैं। यहां पर क्या है, पोटेशियम साइनाइड है, जिसका हमें मालूम है तोड़ने पर क्या बनता है, के पॉजिटिव सी एन नेगेटिव। अब देखो होता क्या है, हम लोगों को पता है कि भैया एक सिंगल मॉलिक्यूल से तो रिएक्शन होने नहीं वाली है बेंजाल्डिहाइड के, तो क्या करना पड़ेगा, दो मॉलिक्यूल लेने पड़ते हैं यहां पे बेंजाल्डिहाइड के। जैसे यहां पर आप दो मॉलिक्यूल लेते हो तो दो मॉलिक्यूल लेने पर होता यह है कि आपके पास में इसको थोड़ा सा ऐसा बनाता हूं मैं, इसको लेटा दिया मैंने, ठीक है। <clears throat> ये रहा मेरे पास में बेंजीन, ये रहा कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। अब देखो होता क्या है, बेंजाल्डिहाइड का ये वाला हाइड्रोजन यहां से टूटता है, ये वाला हाइड्रोजन टूटने की वजह से जो वैलेंसी खाली होती है, ये खाली वैलेंसी पे ये दूसरे वाले कार्बन को पकड़ता है कुछ इस तरह से, और जो यहां दूसरे वाले कार्बन पे डबल बॉन्ड था वो होता है ब्रेकडाउन, और वो ब्रेकडाउन होकर यहां पर क्या बनता है, OH। एक H इसके पास में ऑलरेडी प्रेजेंट था, मतलब दो बेंजाल्डिहाइड आपस में जुड़ गए, जिसमें से एक बेंजाल्डिहाइड ने अपना हाइड्रोजन लूज करा और दूसरे बेंजाल्डिहाइड ने क्या करके रखा हुआ, अपना डबल बॉन्ड लूज करके हाइड्रोजन को अपने अंदर आने दिया। तो ये क्या कहानी हो गई सर, ये कहानी तो रिडक्शन की हो गई है। यहां पर रिडक्शन परफॉर्म हुआ ना कि यहां पे डबल बॉन्ड टूटा और हाइड्रोजन अटैच हो गया, तो इस तरह का कंपाउंड बना। इस तरह कंपाउंड क्या कहलाता है, इस तरह का कंपाउंड कहलाता है बेंजोइन, ठीक है जी। तो ये कहानी है, तो यहां पर बेंजोइन का फॉर्मेशन डन। अब बात कर लेते हैं amount of energy expanded during the passage of 1 ampere and 1 ampere current for 100 second under a potential of 115 volt. अब क्वेश्चन ये बोलता है कि अमाउंट ऑफ एनर्जी एक्सपांडेड, कितनी एनर्जी यहां पर अमाउंट दिया जाता है expanded during the passage of 1 ampere current. जब आप एक एम्पियर करंट को पास करवाते हो 100 सेकंड तक और पोटेंशियल कितना है 115 वोल्ट, ठीक है। अब देखो भाई साहब फॉर्मूला क्या होता है, सारी कहानी फॉर्मूले पे टिकी हुई है। अगर मैं बात करता हूं फॉर्मूले की, तो यहां पर आपको निकालना है energy. Energy is equal to होता है चार्ज इनटू पोटेंशियल, ठीक है भाई साहब, क्या होता है चार्ज इनटू पोटेंशियल। अब इसके रिगार्डिंग अगर मैं बात करता हूं चार्ज की, तो चार्ज क्या होता है आपके पास में, current into time multiplied by potential. अब क्या हो जाएगा सर, चार्ज करंट कितना है 1 एम्पियर, टाइम कितना है मेरे पास में 100 सेकंड, मल्टीप्लाइड बाय पोटेंशियल कितना है भैया हमारे पास में 115 वोल्ट्स, ये देके रखा हुआ है। सबको अगर आप सॉल्व कर दोगे तो आंसर कितना आएगा 115 एंड डबल जीरो। परंतु ध्यान रखना ये जो आंसर आया है आपके पास में, ये आंसर आया है आपके पास जूल में, परंतु यहां पर क्या चल रहा है, अगर मैं देखूं unit kilo joule, kilo joule, kilo joule, सब जगह किलो जूल देके रखी हुई है, तो आपको जूल को क्या करना पड़ेगा, किलो जूल में कन्वर्ट करना पड़ जाएगा। ठीक है भाई साहब, कोई बड़ी बात नहीं है रे। क्या हो जाएगा यहां पे, अगर जूल और किलो जूल की बात करता हूं तो 1 kilo joule is equal to क्या हो जाएगा, 1000 जूल्स हो जाएगा। तो भैया 1 जूल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1 जूल इज इक्वल टू हो जाएगा मेरे पास में वन अपॉन में वन थाउजेंड किलो जूल्स हो जाएगा। जस्ट वैल्यू पुट कर दो, बस खत्म काम। क्या हो जाएगा मेरे पास में, ग्यारह हजार पांच सौ डिवाइडेड बाय वन थाउजेंड किलो जूल। दो जीरो से दो जीरो कट गए, ये ऊपर चला गया। आंसर कितना आ गया मेरे पास में, 11.5 किलो जूल। तो बस रे भाई ये इतना आंसर आ गया है। तो सही आंसर कौन सा हो जाएगा, ए वाला। ठीक है, नाउ बढ़ जाते हैं एट्थ वाले क्वेश्चन पे, solution of hydrogen in palladium. तो याद करो हाइड्रोजन और पैलेडियम वाला जो किस्सा हम लोगों ने देख के रखा हुआ था, वो देख के रखा हुआ था हमने रोजनमंड रिएक्शन में। ठीक है, किसमें देख के रखा था, रोजनमंड रिएक्शन में, जहां पर आपके पास में यह कहानी मैं समझाता था हमेशा, वहां तो मैं हर बार ही बोलता हूं आयरन मैन की मैं वहां पर कहानी समझाता था, और आयरन मैन वाली कहानी में मैं हमेशा ये बोलता था कि जैसे ये पैलेडियम का यहां पे बॉक्स रखा हुआ होता है, तो यहां क्या होता है कि यहां पर आपके पास में सॉलिड पे होते हैं, सरफेस पे बहुत छोटे-छोटे पोर्स या फिर छोटे-छोटे से छेद, और इन छेदों के अंदर क्या हो जाता है कि जो आपके पास में रखे हुए हाइड्रोजन होते हैं वो यहां सरफेस पर आकर एड्सॉर्ब हो जाते हैं ऐसे। ठीक है, तो यहां ये जब एड्सॉर्ब हो जाते हैं तो ये एक्चुअल में क्या हुआ है, गैसेस सॉलिड में आकर मिक्स हो गई हैं। तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ, किस तरह का सॉल्यूशन बन रहा है जब गैस सॉलिड में मिक्स हो रही है। तो इसका मतलब यहां पर गैस क्या है सर, गैस आपके पास में यहां पर है सॉल्यूट, और जो सॉलिड है वो आपके पास में काम करता है एज अ सॉल्वेंट का। ठीक है भैया, क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। तो बस रे भाई इतनी कहानी है। क्वेश्चन नंबर नाइन, ये क्वेश्चन तो पूछा जाने वाला ही है, बिल्कुल भयंकर का इंपॉर्टेंट, या तो बड़ा क्वेश्चन आएगा S N one S N two mechanism क्या होता है समझाओ, या फिर आता है आपके पास में वो रेसमिक मिक्सचर क्या होता है या रेसमाइजेशन की प्रोसेस क्या होती है वो बताने का, या फिर आपके पास में इसके ऑर्डर बताने का। अब क्या बोलता है, arrange the following in the decreasing order of S N two reaction. बहुत आसान है, अगर आपको पता है S N two, S N two क्या होता है आपके पास में बायमोलिक्यूलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। ठीक है, एस एन टू मतलब क्या, बायमोलिक्यूलर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, जिसमें हमेशा एक खास बात की जाती है, और वो खास बात ये रहती है कि सपोज कार्बन के साथ में कोई हेलोजन ग्रुप यहां पर जुड़ा हुआ है, तो ये रिएक्शन तब बहुत ही ज्यादा अच्छी तरीके से होती है जब आपके पास में कार्बन के पीछे की तरफ स्टेरिक हिंड्रेंस कम होता है। क्यों? क्योंकि होता क्या है, यहां पर आप लेते हो एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल को, और ये जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल होता है ये कभी भी फ्रंट साइड से अटैक नहीं कर पाता है। ठीक है, यहां पर क्या होता है कि ये जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल होता है ना, यहां कभी भी ऐसा फ्रंट साइड से अटैक नहीं कर पाता है इस हेलोजन एक्स के अंदर। ठीक है, इसको मैं जरा सा रेड पेन से लिख दूं तो देखने में अच्छा लग जाएगा।
ठीक है, ये क्या लिखा है हमने, एक्स। हेलोजन के ऊपर ये अटैक नहीं कर पाता है फ्रंट साइड से। अगर ये फ्रंट साइड से अटैक नहीं कर पाता है क्योंकि रिपल्शन ज्यादा है, तो ये हमेशा क्या करता है, यहां से यहां पर ये बैक साइड से अटैक करने की कोशिश करता है। और बैक साइड से जब कभी भी अटैक किया जाता है तो यहां पर इस बात का ध्यान रखा जाता है कि पीछे की तरफ स्टेरिक हिंड्रेंस क्या हो, कम हो। ठीक है, क्या होना चाहिए, स्टेरिक हिंड्रेंस कम होना चाहिए। स्टेरिक हिंड्रेंस कम होगा तो ऑब्वियस बात है बैक साइड से अटैक पॉसिबल होता चले जाएगा। तो सारा लफड़ा किसका है, स्टेरिक हिंड्रेंस का है। स्टेरिक हिंड्रेंस कैसे जनरेट होती है, जब कभी भी इलेक्ट्रॉन के क्लाउड आपस में रिपल्शन करते हैं। छोटे छोटे हाइड्रोजन पे रिपल्शन सबसे कम होगा, परंतु वहीं बड़े बड़े आपके अल्काइल ग्रुप जो होंगे तो वहां पर रिपल्शन सबसे ज्यादा होगा। तो आप यहां पर यह बोल सकते हो कि सर अगर मैं बात करता हूं अकॉर्डिंग टू दिस रिपल्शन, तो हमें मालूम है कि सबसे जो यहां पर ऐसी सिचुएशन होती है बैक साइड में, किसमें सबसे आसान है सर, पी वाले में, क्योंकि देखो CH3Cl है, तीन हाइड्रोजन है, इसको रिपल्शन ज्यादा फेस नहीं करना पड़ेगा। So for that reason B वाला आंसर काट दो, सी वाला आंसर काट दो। बी और सी मैंने यहां पर कट कर दिया है, बच गया क्या मेरे पास में, ए और डी। तो देखो भाई साहब इसके बाद में क्या बोलता है, क्यू बोलता है। क्यू भी बिल्कुल सही है। क्यों सही है, क्योंकि सर ये वाला क्या है, वन डिग्री, वन डिग्री में हिंड्रेंस कम होता है। फिर बात करते हैं भैया यहां पे ये भी वन डिग्री है, परंतु इसके साथ समस्या क्या है कि इससे बड़ा ग्रुप यहां पे प्रेजेंट आपके पास में देके रखा हुआ है। इस वाले की बात करते हो, ये वाला क्या है आपके पास में टू डिग्री। अगर बात करता हूं मैं टू डिग्री की, तो ये कहानी कैसी होगी, कार्बन हाइड्रोजन, सर इधर भी मेरे पास मिथाइल ग्रुप है और इधर भी मेरे पास मिथाइल ग्रुप है, और इधर क्या चल रहा है, यहां पे हेलोजन आपके पास चल रहा है। इसको सबसे ज्यादा रिपल्शन का सामना करना पड़ेगा क्योंकि दो बड़े मिथाइल के ग्रुप हैं, तो बैक साइड से अटैक होना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। सो फॉर दैट रीजन यहां पर अगर मैं बात करता हूं डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ SN2 वाला, तो यहां पर सबसे कम रिएक्शन कौन करेगा, एस वाला। तो भैया एस वाला किसमें है ऑप्शन, सर एस वाला ऑप्शन डी में है, तो ए वाला भी कैंसिल कर दो, सही आंसर कौन सा हो जाएगा, डी वाला। ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गई बात। चलो गाड़ी आगे बढ़ाते हैं। अगला बोलता है substance will be deliquescent if its vapour pressure is. अब बात कर लेते हैं कि सर क्वेश्चन तो बहुत आसान है, परंतु ये डेलिकेसेंट का मतलब होता क्या है। तो भैया डेलिकेसेंट का मतलब एक्चुअल में होता है कि आप बात करते हो ऐसे सब्सटेंस की जो सब्सटेंस मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर सके।
ठीक है, क्या कर सके, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर सके। अब मॉइस्चर मतलब क्या, एटमॉस्फेयर में जो एयर होती है, इस एयर के अंदर जो नमी पाई जाती है, वाटर के मॉलिक्यूल्स जो प्रेजेंट होते हैं, they are known as moisture. तो ऐसे सब्सटेंस जो मॉइस्चर को अब्जॉर्ब कर सकते हैं, they are known as deliquescents. तो ये बोलता है ऐसे substance will be deliquescent if its vapour pressure is, जिनका वेपर प्रेशर क्या होना चाहिए, lesser than that of water vapour pressure in the air. पहला वाला ही बिल्कुल सही हो गया। आप खुद सोचो कि अगर जिनका वेपर प्रेशर कम होगा तभी तो वो सामने वाले से क्या होगा, पानी को अपने पास आने देंगे, क्योंकि वेपर प्रेशर क्या है, प्रेशर है। आप खुद सोचो, ऐसा प्रेशर लगा रहा हूं, ठीक है, मैं प्रेशर लगा रहा हूं, बार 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 प्रेशर लगा रहा हूं, और ये प्रेशर कैसा होता है, जैसे तुमने देखा ना पढ़ाई करते टाइम पे सामने वाले को हमेशा ये बोला जाता है कि भाई दिमाग को बिल्कुल खाली करके आओ। कई सारी वो कुंफू मूवी में दिखाते हैं, दिमाग को बिल्कुल खाली करके आओ तभी जाकर ज्ञान अंदर की तरफ आएगा। सेम उसी तरह से अगर आप खुद सोचो कि आपके पास में एक ऐसा सब्सटेंस है जिसका खुद का वेपर प्रेशर ज्यादा है, तो वेपर प्रेशर ज्यादा होगा तो सामने से अगर कोई गैस का मॉलिक्यूल आएगा, मॉइस्चर आएगा, तो वो उसको और फेंकेगा न कि लेकर आएगा। सो फॉर दैट रीजन यहां पर क्या घटना बनती है कि उसका वाटर का वाटर से वेपर प्रेशर क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, तभी वो क्या कर पाएगा, उसको एब्जॉर्ब कर पाएगा। ठीक है जी, चलिए तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बोलता है कि आपके पास में nucleic acid the sequence is, nucleic acid में क्या सीक्वेंस पाया जाता है। ये पहले भी हम लोग पढ़ चुके हैं रे भैया, मैंने शायद लाइव में भी ये करवा के रखा हुआ था कि जो न्यूक्लिक एसिड है उसमें सीक्वेंस पाया जाता है फॉस्फेट, शुगर और बेस का। ठीक है भाई साहब, आपके पास में एक पेंटोज शुगर होती है, ऐसी ऐसी ऐसी, यहां पर क्या होता है आपके पास में फॉस्फेट जुड़ा हुआ होता है, ऐसा ऐसा ऐसा, और यहां पर क्या जुड़ा हुआ होता है आपके पास में बेस जुड़ा हुआ होता है। तो फॉस्फेट, शुगर और बेस, इसका क्या होता है यहां पे न्यूक्लिक एसिड में सीक्वेंस होता है। गाड़ी आगे बढ़ाते हैं फुर्ती से। Which of the following statement is not correct for the catalyst? पहला, कैटलिस्ट वैसे होते क्या है भाई साहब, कैटलिस्ट के रिगार्डिंग अगर बात कर दी जाए तो भाई ऐसे सब्सटेंस जो रिएक्शन में वहां पे सिर्फ और सिर्फ आते हैं ताकि रेट ऑफ रिएक्शन को वो इंक्रीज या डिक्रीज कर सके या फिर बोला जाए तो चेंज कर सके, परंतु वो रिएक्शन में जब एंड प्रोडक्ट बनता है वहां पर प्रेजेंट नहीं होते हैं। तो भाई साहब कौन सा स्टेटमेंट गलत है? It is a substance that does not change the equilibrium constant of a reaction. भाई ये तो बिल्कुल सही है। बी वाला provides an alternate mechanism by reducing activation energy between the reactant and product। हाँ भाई साहब, एक्टिवेशन एनर्जी को भी ये कम कर देते हैं, वो एक ग्राफ बनता है ना, ये इस तरह से याद हो तो ये मैंने पढ़ा के भी रखा है। तो एक्टिवेशन एनर्जी में क्या हो जाता है, इसको छोटा कर दिया जाता है। It catalyses the forward and, यहां पर आगे बैकवर्ड रिएक्शन होना चाहिए था, ठीक है। ये क्या करता है, कैटलाइज करता है आपके फॉरवर्ड रिएक्शन को, और डी वाला बोलता है it alters delta G of the reaction. तो भाई साहब सही आंसर कौन सा है, डी वाला। मतलब यहां पर ध्यान रखा जाए कि जो गिब्स फ्री एनर्जी में चेंज होता है तो कैटलिस्ट कभी भी डेल्टा जी के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं डालता है, परंतु ये क्या बोलता है, अल्टर कर रहा है। तो इस वजह से सही ऑप्शन कौन सा है, डी वाला। नाउ नेक्स्ट वाला, नेक्स्ट वाला होता है which of the following is a not actinoid. अब भैया यहां पर सीधी सी बात है, लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड का रट्टा मारने वाली कहानी होती है। अब लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड्स के रिगार्डिंग अगर आपको याद होगा तो मैंने एक शॉर्ट ट्रिक बताई थी कि Asgardian Thor protects Neptune Pluto, और फिर उसके बाद में America come back from California, एक बार वो देख लेना भाई साहब। D and F block element का जो आ, वो टेबल बना के रखा हुआ है, जो आपका वन शॉट बना के रखा है, उसमें बताई है शॉर्ट ट्रिक। तो उस हिसाब से देखा जाए क्यूरियम, कैलिफोर्नियम और यूरेनियम ये सभी आते हैं एक्टिनॉइड्स के अंदर, परंतु सिर्फ टर्बियम जो रहता है वो यहां पे नहीं आता है। <clears throat> Question number 14, standard electrode potentials are Fe2 positive से Fe का है माइनस का 0.44, Fe3 पॉजिटिव से Fe2 पॉजिटिव का है 0.77। अब ये बोलता है Fe2 पॉजिटिव आपके पास में comma Fe3 positive and Fe blocks are kept together then, अगर ये सब कुछ पास पास रख दिया जाए, क्या क्या पास पास रख दिया जाए, Fe2 पॉजिटिव, Fe3 पॉजिटिव और Fe, अगर सबको पास पास रख दिया जाए और यहां पर यह बोला जाए कि Fe2 से Fe बनाने पर इतना होता है और Fe3 पॉजिटिव से Fe2 पॉजिटिव बनाने पर इतना होता है, तो finally at the end of the story ये बताओ कि यहां पर फाइनल आंसर क्या होगा। तो भैया इजी है, बहुत इजी है। ध्यान रखना कि जब कभी भी आप इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की बात करते हो, ठीक है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पे क्या होना चाहिए आपके पास में, यहां पर आप बोलते हो दो तरह की वैल्यू आती है, एक नेगेटिव वैल्यू आती है, एक पॉजिटिव वैल्यू आती है, ठीक है भाई साहब। अब देखो टू पॉजिटिव से Fe पे क्या आ रहा है 0.44, थ्री पॉजिटिव से यहां पर कितना आ रहा है 0.77। तो जितनी भी ये जो पॉजिटिव वैल्यू वाले होते हैं वो धीरे धीरे करके क्या होना चालू हो जाते हैं, डिक्रीज होना चालू हो जाते हैं। वो धीरे धीरे करके क्या होंगे, अपने आप को तोड़ना चालू कर देंगे। तो इस वजह से सही आंसर कौन सा होगा, डी वाला। अगर पूरी अच्छी तरीके से जानना है ऑक्सीडेशन रिडक्शन भैया वहां पर वन शॉट बना के रखा हुआ है, जहां पर इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के रिगार्डिंग समझा के रखा हुआ है कि भैया क्या होता है। साथ ही साथ में जब कोरोजन वाला पार्ट आता है तो वहां पर भी इस चीज को समझा के रखा हुआ और एक क्वेश्चन भी बता के रखा हुआ है कि वो जिंक पॉट और कॉपर सल्फेट और कॉपर सल्फेट और जिंक पॉट वाला, एक बार जाके आप लोग देख लेना। परंतु यहां पे ध्यान रखो कि भैया यहां पर जो वैल्यू इस तरह से पॉजिटिविटी की तरफ जाएगी उसको डिक्रीज करते चले जाएंगे। चलो भाई अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन बोलता है boiling point of alkyl halide. अच्छा, असर्शन रीजन आ गए। <clears throat> असर्शन रीजन बोलता है boiling point of alkyl halide increases with an increase in molecular weight. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है कि जैसे जैसे आपके पास में मॉलिक्यूलर वेट बढ़ता चले जाएगा वैसे वैसे क्या होते चले जाएगा, आपके पास में ये कहानी होती चले जाएगी। अगला बोलता है boiling point of alkyl halide is in order of R I, R B, R B नहीं होता आरबीआर होता है, आरबीआर, आरसीएल और आरएफ, ये कहानी दे के रखी हुई है। तो आपको बताना है इसमें से सही आंसर क्या होगा। वैसे आपको पता ही है कि असर्शन भी बिल्कुल सही है, क्योंकि होता क्या है जैसे जैसे मॉलिक्यूलर वेट बढ़ता है वैसे वैसे इसका बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ता जाता है। तो असर्शन सही है, रीजन भी सही है, क्योंकि ऑर्डर क्या होता है आपके पास में आयोडीन से फ्लोरीन तक आपके पास में जाता रहता है। ठीक है, ठीक है। तो देखो भाई साहब सही आंसर क्या होगा भैया, असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है, परंतु लफड़ा यहां पर क्या बनकर आता है कि भैया एक दूसरे का एक्सप्लेनेशन नहीं दे पा रहे ना ये लोग। क्यों नहीं दे पा रहे हैं? क्योंकि देखो अगर मैं बात करता हूं स्पेसिफिकली इस टर्म की, तो यहां पर होता क्या है कि अगर आप बोलो कि आरआई से आरएफ पे बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज क्यों हो रहा है, तो इसका रीजन ये होता है कि भैया आयोडीन की अगर बात की जाती है ना, तो आयोडीन का साइज क्या होता है, बड़ा होता है। आयोडीन के साइज के बड़े होने की वजह से यहां पर जो इसके बीच में वेंडर वॉल फोर्स लगता है, ये वेंडर वॉल्स फोर्स क्या हो जाता है, ये बढ़ जाता है। और वेंडर वॉल्स फोर्स एक तरह से क्या है आपके पास में, अट्रैक्शन का फोर्स है, है ना। वेंडर वॉल्स क्या होता है, मॉलिक्यूल्स के बीच में लगने वाला अट्रैक्शन का फोर्स है। तो भाई साहब यहां तो फोर्स की बात हो रही है और यहां पर कुछ और ही चल रहा है, तो इस वजह से असर्शन और रीजन दोनों सही होते हुए भी दोनों एक दूसरे के करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। तो सही आंसर कौन सा हो जाएगा, बी वाला। Both assertion and reason true, but reason is not correct explanation of the assertion. Now question number 16, पानी बॉइल होता है 373 केल्विन पर। 373 केल्विन मतलब कितना रे? 373 केल्विन की बात करते हो, 373 केल्विन मतलब 100 degree centigrade. As the vapour pressure at this temperature becomes equal to the atmospheric pressure, बिल्कुल सही है। ये घटना को क्या कहा जाता है, जब दोनों बराबर हो जाते हैं, इस घटना को कहा जाता है हमारे पास में बॉइलिंग पॉइंट। फिर बोलता है असर्शन सही है रे भाई, पहले बता देता हूं। रीजन की बात करते हैं, vapour pressure of water is less than 1.01, बहुत सारा करके देखे रखा हुआ है, ठीक है, बिल्कुल गलत, झूठ है भाई। वेपर प्रेशर ऑफ वाटर का यहां पे कम कैसे हो सकता है 1 बार से 373 केल्विन टेम्परेचर पे, क्योंकि देखो ऊपर तो बोलता है बराबर है, क्या बोला है, vapour pressure at this temperature becomes equal to atmospheric pressure, इसने ये बोल के रखा, और नीचे वाले में बोलता है कम होता है, तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं है। असर्शन सही है, रीजन फॉल्स है, तो सही आंसर कौन सा हो जाएगा, सी वाला। गाड़ी आगे बढ़ाओ। अगला क्वेश्चन दे के रखा हुआ है, कि आपके पास में दो अल्कोहल दे के रखे हैं, एक में बेंजीन ग्रुप है और एक में नॉर्मल अल्काइल ग्रुप्स है। Can be differentiated by iodoform reaction, और ये बोल के रखा है कि इन दोनों को आयोडोफॉर्म रिएक्शन से डिफरेंशिएट कर सकते हैं। हाँ भाई कर सकते हैं, सही है, असर्शन सही है। रीजन की बात करते हैं, alcohols having this kind of group gives haloform reaction, बिल्कुल सही। यहां पर जो इस तरह का ग्रुप पॉजेस करते हैं वो हेलोफॉर्म रिएक्शन दे सकते हैं। जनरली देखा जाए टू डिग्री वाले जो होते हैं ना, तो टू डिग्री वाले इस बात का ध्यान देना कि जो टू डिग्री वाले अल्कोहल होते हैं उसको यहां हेलोफॉर्म टेस्ट से डिफरेंशिएट करा जा सकता है। सो फॉर that reason ये इस बात को बिल्कुल क्या करता है, एक्सेप्ट करता है, सही साबित करता है कि जितने भी टू डिग्री वाले अल्कोहल्स होते हैं वो हेलोफॉर्म टेस्ट को दे सकते हैं और इस वजह से इन अल्कोहल्स को भी डिफरेंशिएट किया जा सकता है। मतलब असर्शन भी सही है, रीजन भी सही और reason is the correct explanation of this assertion. Now अगला वाला question, zinc displace copper from copper sulphate solution. ठीक है, जिंक जो होता है वो कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन से डिस्प्लेस हो जाता है। हाँ भाई बिल्कुल सही है। रीजन, क्योंकि जिंक की अगर बात करते हैं तो आपके पास में इसकी वैल्यू है माइनस का 0.76, कॉपर की वैल्यू कितनी होती है 0.34 होती है। और ये क्या करते हैं, एक फिजिएबल रिएक्शन बनाते हैं। अगर आप लोग को याद हो तो, ठीक है, आप लोग को अगर याद हो तो, अगर आप लोग को याद हो कि स्टैंडर्ड ईएमएफ निकाला जाता था आपके पास में ऑक्सीडेशन प्लस रिडक्शन को परफॉर्म करते हुए, तो इस बेसिस पर क्या होता है, जिंक आपके पास में ऑक्सीडाइज हो जाता है तो माइनस का 76 एक्चुअल में बन जाता है प्लस का 0.76। ठीक है जी, ये कहानी होती है। और उसके साथ में यहां पे, सॉरी उल्टा बोल दिया मैंने, जिंक ऑक्सीडाइज हो जाता था, कॉपर रिड्यूस हो जाता है 0.34, आंसर कितना आता था 1.00। और ये रिएक्शन क्या हो जाती थी, फीजिएबल हो जाती थी, ये प्रोसेस आगे प्रोसीड कर जाती थी। तो जब कभी भी रिएक्शन फीजिएबल होती है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ऑब्वियस बात है वो ब्रेकडाउन करता ही है। तो सही आंसर कौन सा हो जाएगा, ए वाला, कि both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. क्यों? क्योंकि zinc displace copper from copper sulphate solution, zinc copper sulphate solution में से कॉपर को हटा सकता है। क्यों हटा सकता है? क्योंकि जिंक की वैल्यू इतनी, कॉपर की वैल्यू इतनी। जब सॉल्व करोगे तो सही आंसर क्या आता है मेरे पास में, इतना आता है, जो कि एक फिजिएबल रिएक्शन को दिखाता है, एक वर्किंग रिएक्शन को दिखाता है। ठीक है भैया, क्लियर हो गई बात। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर 18। अब बात कर लेते हैं भाई साहब अगले क्वेश्चन की। वैसे ये सेक्शन बी चालू हो गया है, वो ए खत्म हो गया था, सभी में ए डल दिया क्या, वारे इंसान।
ठीक है, ये सेक्शन हमारे पास में ए नहीं है, अब बी चालू हो गया है। आप ध्यान रख लेना भाई साहब, बी वाले क्वेश्चन चालू हो गए हैं, टू मार्क्स वाले। Write the equation involve in the Etard reaction. Etard reaction के अंदर यहां पर आपको बताना है क्या होता है या फिर डिफाइन करना है कार्बोनिल ग्रुप को, जो कि हम दोनों ही करेंगे। इटार्ड रिएक्शन दुनिया की सबसे आसान रिएक्शन है रे। इटार्ड रिएक्शन के अंदर क्या होता है कि आपके पास में जो यहां पर टोलुइन होता है, सी एच थ्री टोलुइन होता है, इसको क्या करा जाता है, क्रोमाइल क्लोराइड के साथ में रिएक्ट करवाया जाता है, जो कि क्या होता है मेरे पास में C R O two C L two in the presence of carbon disulphide. तो ये क्या कर देता है, ये यहां पर बेंजाल्डिहाइड का निर्माण कर देता है। तो बस रे भाई इतनी सी ही होती है इटार्ड रिएक्शन टोलुइन से बेंजाल्डिहाइड बनाने की। और वहीं अगर कार्बोनिल ग्रुप की बात की जाती है तो कार्बोनिल ग्रुप वो होते हैं जहां पर एक कार्बन पजेस करता है डबल बॉन्ड, ठीक है। <clears throat> ऐसा देखो, ये कार्बन डबल बॉन्ड पजेस करता है ऑक्सीजन के साथ में और यहां पर दो हाथ इसके खाली रहते हैं। तो भाई साहब जब भी ऐसा ग्रुप बनता है तो they are known as carbonyl group. और इसके भी आपके पास में दो यहां पर अलग-अलग कार्बोनिल ग्रुप पाए जाते हैं। कौन-कौन से? एक होता है सर जब एक जगह पर हाइड्रोजन और एक जगह पर अगर अल्काइल ग्रुप लगा दिया जाए तो इसको कहा जाता है कार्बेल्डिहाइड, ठीक है। क्या कहा जाता है? कार्बेल्डिहाइड बोल रहा हूं, अल्डिहाइड बोल देते हैं। ये जो सी एच ओ ग्रुप होता है इसको क्या कहा जाता है? अल्डिहाइड कहा जाएगा। और वहीं अगर मैं बात करता हूं कि सर ये रहा कार्बन, इस पे बना है डबल बॉन्ड, इधर भी आपने किसी अल्काइल ग्रुप को लगा दिया, इधर भी किसी अल्काइल ग्रुप को लगा दिया, तो ये क्या कहलाता है आपके पास में? कीटोन कहलाता है। ये ध्यान रखना, कार्बोक्सिलिक ग्रुप अलग है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप कार्बोनिल की कैटेगरी में नहीं आता है। कार्बोनिल में दो कंपाउंड आएंगे, एक आएंगे अल्डिहाइड वाले और एक आएंगे कीटोन्स वाले, ठीक है भैया जी, क्लियर हो गई बात। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन इनऑर्गेनिक Chemistry में से दे के रखा है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में से या कोऑर्डिनेशन Chemistry में से। Write the formula of the following complex, सबसे आसान, ठीक है। क्या दे के रखा है? पेंटा अमाइन क्लोरोकोबाल्ट थ्री। तो भाई साहब पहला वाला बहुत आसान है। पेंटामाइन का मतलब क्या? जो आपके पास में अमाइन ग्रुप होता है एन एच थ्री, इसकी क्वांटिटी कितनी है? पांच है। तो पेंटा अमाइन, पेंटामाइन क्या हो गया भैया? ये हो चुका है लिगेंड। और इसके बाद में क्या है? क्लोरोकोबाल्ट है। अगर मैं बात करता हूं कोबाल्ट की, तो कोबाल्ट की कहानी क्या है भाई साहब? कोबाल्ट की कहानी आपके पास में यह है कि यह है आपके पास में सेंट्रल मेटल एटम, ठीक है जी। उसके बाद में क्या देके रखा हुआ है? क्लोरो, ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है? प्लस का थ्री। क्या कहानी बनेगी? अब देखो जो क्लोरो देके रखा हुआ है वो यहां ऑक्सीडेशन नंबर के इधर देके रखा हुआ है, अगर उधर देके रखते तो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर बात चली जाती, ठीक है। तो अब क्या होगा, सर यहां पर आप बना दो सेंट्रल मेटल एटम कोबोल्ट को, साथ ही साथ में जो क्लोरीन है वो कहां आएगा, यहां पर आएगा। परंतु यहां पर एक बात ध्यान देने वाली आपके पास में है कि अमाइन ग्रुप के ऊपर जो चार्ज होता है वो कितना होता है, जीरो, जबकि ओवरऑल कोबोल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, प्लस थ्री। अगर कोबोल्ट प्लस थ्री है तो इसने किसी को तीन इलेक्ट्रॉन दिए होंगे, वो तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने वाला कौन होगा आपके पास में, क्लोरीन होगा। तो C O N H three five C L three, ये कहानी हो जाएगी रे भाई। सेकंड वाले की बात कर लेता हूं, lithium tetrahydro aluminate. Lithium tetrahydro, lithium सबसे आगे लिखा है, मतलब ये आपके कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर आएगा। देखो रे भाई, लिथियम मेटल है, ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर के क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। शुरुआत यहां से करके रखी हुई है। अब यहां पर अगली नाम पे क्या आएगा, टेट्राहाइड्रो। हाइड्रो का मतलब हाइड्रोजन, कितने हाइड्रोजन है, चार हाइड्रोजन है। Aluminate, aluminate central metal atom है, तो यहां पर क्या आ जाएगा आपके पास में, एल्यूमिनियम आ जाएगा। और ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, प्लस थ्री है, जो कि बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि यहां पर चार हाइड्रोजन मिलकर लेंगे माइनस फोर, ये वाला लिथियम प्लस वन है और इस वजह से ये वाला एल्यूमिनियम क्या हो जाएगा, प्लस थ्री हो जाएगा। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया? चलो गाड़ी आगे बढ़ाते हैं। अगला हमारे पास में देके रखा हुआ है कि आपके पास में C O F E six three negative और सी ओ इथाइलिन डायमाइन जो आपके पास में थ्री है, थ्री पॉजिटिव देके रखा हुआ है। Which one complex is paramagnetic, more stable, inner complex orbit and high complex orbit देके रखा हुआ है। कोबोल्ट का ऑलरेडी यहां पर देके रखा है 27 एटॉमिक नंबर, मतलब इसके पास में है 27 इलेक्ट्रॉन, जिसका मतलब होता है ये पजेस करता है three D seven and four S two, इस ग्रुप को ये पजेस करता है। अगर मैं बात करता हूं यहां पर इस कोबोल्ट की, तो भाई साहब ऑक्सीडेशन स्टेट आपको देखनी है प्लस माइनस वाली, और वहां पे काम आपके पास में हो जाएगा। अगर मैं बात करता हूं पैरामैग्नेटिक, तो पैरामैग्नेटिक वो होते हैं जिनके अंदर ज्यादा से ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। थोड़ा सा काम आप करके देखना, कोबोल्ट की प्लस थ्री की ऑक्सीडेशन स्टेट अगर आप लेकर आओगे तो cobalt plus three oxidation state पे क्या हो जाएगा, जैसे ये है, ठीक है, cobalt plus three oxidation state जब कभी भी आप देखोगे तो यहां आप पाओगे कि भैया कोबोल्ट को प्लस थ्री करने पर यहां आपके पास हो जाता है three D six. Three D six का मतलब क्या होता है कि जो डी ऑर्बिटल होते हैं इसके अंदर होते हैं ऐसे पांच ऑर्बिटल्स और छह इलेक्ट्रॉन्स हैं। छह इलेक्ट्रॉन्स में से क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार, चार आपके पास में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। तो अगर मैं बात करता हूं पैरामैग्नेटिक कैरेक्टरिस्टिक की, तो यहां पर आप क्या बोलोगे, अच्छा इसको एक काम करता हूं, इसको ए नाम दे देता हूं, इसको बी नाम दे देता हूं। अगर बोला जाएगा पैरामैग्नेटिक तो पैरामैग्नेटिक कौन सा होगा? ए वाला हो जाएगा। मोर स्टेबल कौन सा होगा? इथाइलिनी डायामाइन वाला हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि आप लोगों को अगर याद हो जो ईएन होता है तो बेसिकली ईएन का फुल फॉर्म यहां पर अगर इसका स्ट्रक्चर देखूं तो यह आपके पास में कुछ ऐसा रहता है, ठीक है। यहां पर आपके पास में क्या होता है? NH2 ऐसा, NH2 ऐसा, ठीक है। अरे दो कहां बना दिया मैंने, ऐसा रहता है, ये कहानी होती है। अब क्या होता है कि सर ये वाला जो इथाइलिन डायमाइन होता है ये चिलेशन को परफॉर्म करता है या रिंग स्ट्रक्चर को परफॉर्म करता है, साथ ही साथ में बाइडेंटेट लिगेंड है, यहां पर दो दो नाइट्रोजन इसको इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं। तो होता क्या है, ये जो कोबोल्ट होता है ना, ये कोबोल्ट जब इस ईएन ग्रुप या इथाइलिनी डायमाइन के साथ में रिएक्शन कर रहा है तो ये चारों तरफ से इस तरह से घेर लिया जाता है, ठीक है। ये ऐसा हो गया और एक घेराव कहां से कर दे हम, एक घेराव हम यहां से कर देते हैं ऐसा, यहां पर आ जाएगा मेरे पास में CH2, यहां पर भी आ जाएगा CH2, यहां पर आ जाएगा मेरे पास में NH2 और यहां पर ऐसा। ये तीनों साइड से जब इसमें एक रिंग की तरह इसको घेर लिया जाता है ना तो इसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। तो यहां पर कौन सा आ जाएगा आपके पास में, बी वाला, ठीक है भाई साहब, ये वाली कहानी हो जाएगी। इसके बाद में आता है आपके पास में inner orbital complex and high spin complex. क्या होता है कि यहां पर फ्लोरीन की प्रेजेंस की वजह से एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड वाला कॉन्सेप्ट आपके पास में जनरेट हो जाएगा। याद करके देख लेना, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी आप पढ़ के देखना एक बार, जो वन शॉट में भी आपको दे के रखी हुई है, उसके अकॉर्डिंग अगर देखोगे तो यहां पर ये जो रहेगा फ्लोरीन की प्रेजेंस इसको हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बना देती है। मतलब हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स कौन सा होगा, ए वाला। तो लास्ट में इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बच चुका है जो कि क्या होगा, ये बी वाला। तो बस रे भाई इतनी सी कहानी है, तो बस इतना ऐसा ही करना है इसके अंदर। अगले क्वेश्चन पे फटाफट फुर्ती से बढ़ते हैं। आईयूपीएसी जो इसके नेम्स रहते हैं, write the formula for the following complexes, hexa aqua chromium three chloride. अब देखो इसका आपको क्या करना है, यहां पर फॉर्मूला लिखकर रखना है, सिंपल है। हेक्सा एक्वा, एक्वा का मतलब होता है पानी, क्रोमियम मतलब सीआर और हेक्सा क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। तो यहां पर आप कैसे लिखोगे, आप लिखोगे एक्वा जो पानी था उसका अमाउंट कितना है हमारे पास में, सिक्स है। ये जो लिगेंड है वो किसके साथ में जुड़ा हुआ है, क्रोमियम के साथ में। तो क्रोमियम की कहानी क्या हो जाएगी, यहां पे सीआर हो जाएगी। अगर आपके पास में यहां पर देके रखी है ऑक्सीडेशन स्टेट और लेफ्ट हैंड साइड पे ये सारा आपके पास में पूरा माल पत्ता दे के रखा हुआ है, तो इसको भर दो कोऑर्डिनेशन स्फीयर में, ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर में आ जाएगा। और ऑक्सीडेशन स्टेट के राइट हैंड साइड पर अगर कोई सा ग्रुप लिखा हुआ है तो वो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर जाएगा। तो बाहर कौन जाएगा, क्लोरीन। और क्या बोला है, क्लोराइड। क्लोराइड का मतलब क्या होता है, एज अ एनायन यहां पे ये पार्टिसिपेट कर रहा है।
ठीक है जी, चलो यहां पर ऐसा बना देते हैं क्लोरीन। अब क्वांटिटी की बात कर लेते हैं। <clears throat> ये क्या है? थ्री। थ्री का मतलब क्या है? क्रोमियम प्लस थ्री है। अगर क्रोमियम प्लस थ्री है तो ऑब्वियस बात है सामने वाले किसी को तो इसने इलेक्ट्रॉन दिए होंगे। किसको दिए होंगे? क्लोरीन को। इस वजह से यहां पर क्या लिखना पड़ेगा? सी एल थ्री लिखना पड़ जाएगा, क्योंकि वाटर की बात की जाए तो भैया ये तो न्यूट्रल है, ये तो जीरो है, प्लस थ्री माइनस थ्री सेटिस्फाइड। अगला सोडियम ट्राई ऑक्सैलेटोफेरेट, सोडियम है एक मेटल, दूसरा क्या है? फेरेट, फेरेट मतलब आयन, सॉरी आयरन। तो सोडियम को क्या करना पड़ेगा तुम्हें? बाहर निकालना पड़ेगा कोऑर्डिनेशन स्फीयर के। तो ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर के सोडियम को बाहर निकाल दिया। ट्राई ऑक्सैलेट है तो ऑक्सैलेट तीन है और फेरेट है। फेरेट का मतलब क्या होता है भैया हमारे पास में? एफ ई, और साथ ही साथ में ट्राई ऑक्सैलेट, ओ एक्स से इसको रिप्रेजेंट करते हैं और ट्राई है, ट्राई का मतलब क्या हो जाएगा? तीन, फेरेट ट्राई ऑक्सैलेट, ये इसकी कहानी बन जाएगी। तो इस तरह से क्या होता है भाई साहब, इसके नाम रखे जाते हैं। एक नाम आपके पास में ये वाला हो गया, दूसरा नाम आपके पास में ये वाला हो गया। चलिए जी गाड़ी आगे बढ़ाते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पे। Mention the various factor that affect the rate of chemical reaction. बहुत ही आसान है क्वेश्चन, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। आसान सा क्वेश्चन यहां पर क्या है, कौन कौन से फैक्टर होते हैं जो केमिकल रिएक्शन को, जो रेट ऑफ रिएक्शन होता है उसको अफेक्ट करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आपके पास में आएगा nature of the substance. Nature भैया सबसे ज्यादा जरूरी होता है। अगर कोई ऐसे सब्सटेंस होंगे जो आपस में रिएक्शन ही नहीं करना चाहते तो उनकी रिएक्शन तुम करवा ही कैसे लोगे। तो केस नंबर वन ये आ जाएगा। केस नंबर टू पे हम लोग बात कर लेते हैं यहां पे। तो केस नंबर टू पे क्या आता है भाई साहब मेरे पास में? टेम्परेचर। केस नंबर थ्री पे बात कर लेते हैं तो केस नंबर थ्री पर क्या आता है भैया हमारे यहां पर? प्रेशर। केस नंबर फोर पे बात कर लेते हैं तो केस नंबर फोर पे क्या आता है भाई साहब आपके पास में? कैटलिस्ट। ये कहानी होती है। तो कौन कौन से फैक्टर यहां पर अफेक्ट करते हैं? एक तो nature of the substance effect करता है, टेम्परेचर इफेक्ट करता है, प्रेशर इफेक्ट करता है, और क्या करता है आपके पास में? कैटलिस्ट। ठीक है भाई साहब, दो नंबर वाला क्वेश्चन रहता है, इतने पॉइंट लिख दोगे सफिशिएंट है। गाड़ी आगे बढ़ाओ। Give some examples showing importance of complexes in biological system. Biological system में इन कॉम्प्लेक्सेस के रिगार्डिंग आपको यहां पर बताना है कि भाई साहब कॉम्प्लेक्सेस मतलब क्या? कॉम्प्लेक्सेस मतलब जो आपके पास में भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड से बात कर रहे थे ना, मतलब स्पेसिफिकली मेट, आपके मेटल से रिलेटेड, तो उनके बारे में बताना है बायोलॉजिकल सिस्टम में कहां कहां पर यूज होता है। भाई दो बहुत ही फेमस है, दो बहुत ही ज्यादा फेमस है। एक होता है मैग्नीशियम जो कि कहां पाया जाता है?
जो कि पाया जाता है पेड़ पौधों पत्तों में, क्लोरोफिल्स वाली जो कहानी होती है, ठीक है, बायो वाले बच्चे बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। दूसरा होता है हमारे पास में आयरन। आयरन कहां पाया जाता है भैया? जो आपके पास में हेमोग्लोबिन्स होते हैं वहां पर पाया जाता है आपके पास में आयरन। तो ये दो कहानी है, याद रखना, इजी है, गाड़ी आगे बढ़ा लो। अगला, यहां पर डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन की बात की गई है। क्वेश्चन बोलता है when is a protein said to be denatured, denature protein कब कहलाता है? तो भैया ध्यान रखिए इस बात का, जब कभी भी 2 डिग्री या फिर 3 डिग्री प्रोटीन जो होता है ये ब्रेकडाउन होता है बिकॉज ऑफ पीएच या फिर टेम्परेचर की वजह से, तो इसको क्या कहा जाता है? डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन कहा जाता है। एक सिंपल सी टर्म है। प्रॉपर डेफिनेशन देखनी है भैया, बायोमोलिक्यूल चैप्टर वहां पे वन शॉट वीडियो आप देख सकते हो, ठीक है, तो उसके रिगार्डिंग आप इसको सॉल्व कर लोगे। क्वेश्चन नंबर 25 पे आ जाते हैं, complete the synthesis giving missing starting material, reagent and product. ठीक है भाई साहब, देखो यहां पर क्या बता के रखा हुआ है, आपके पास में बेंजीन दे के रखा हुआ, और बेंजीन से यहां पर क्या बना के रखा हुआ है, बेंजीन से यहां पर आपने बना के रखा है कीटोनी ग्रुप को, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो फिनॉन ग्रुप को बना के रखा। जैसे कीटोन होता है नॉर्मली, तो अब फिनाइल ग्रुप जुड़ जाएगा तो फिनॉन हो जाएगा। तो यहां से ये कैसे बनाया ये पूछा गया है। बहुत ही सिंपल सी रिएक्शन है और कई बार आप लोगों ने इस रिएक्शन को पढ़ के भी रखा हुआ है। ये रिएक्शन होती है मेरे पास में फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन, ठीक है भाई साहब, कौन सी रिएक्शन होती है? फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन प्रोसेस। एक अल्काइलेशन है, एक असाइलेशन है। यहां पर असाइलेशन का यूज किया जाएगा। कैसे यूज किया जाएगा देख लेते रहे भाई, बहुत आसान है। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं, यहां पर आपके पास बेंजीन की एक रिंग है जिसमें अल्टरनेट डबल बॉन्ड है। फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन के अंदर आप यहां पर एक असाइल ग्रुप को लोगे जिसके अंदर कहानी कुछ ऐसी रहेगी, Cl single bond C double bond O, और यहां पर क्या आ जाएगा आपके पास में, यहां पर आ जाएगा ये बेंजीन ग्रुप। इसके साथ यहां पर लिया जाता है एनहाइड्रस AlCl3, ये लिया जाता है। तो भैया एनहाइड्रस AlCl3 का क्या काम होता है जरा उस बारे में भी आप लोग यहां पर जान लो। एनहाइड्रस AlCl3 का काम यहां पर यह है, कलर चेंज कर लूं यार मैं, कौन सा लें, ब्लैक ले लेते हैं, हाँ ठीक है ब्लैक ले लेते हैं। देखो समझो क्या कहानी चलती, काय में लिया मैंने ब्लैक, लार्ज टिप में लेके रखा ना रे ना, मुझे स्मॉल टिप में चाहिए ये, देखो भाई साहब समझना, आपके पास में जब कभी भी ये जो असाइल ग्रुप रहता है, ऐसा ऐसा ऐसा, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और Cl, जब कभी भी आप इस असाइल ग्रुप AlCl3 को यहां पर इंट्रोड्यूस करते हो तो आप यहां पर यह पाओगे कि एल्यूमिनियम का ऑक्टेट इनकम्प्लीट होने की वजह से यहां पर इसके पास में खाली लॉब्स बच जाते हैं। इन लॉब्स को भरने का काम कौन करता है? ये क्लोरीन करता है, क्योंकि इस क्लोरीन के पास में तीन तीन लॉन पेयर्स होते हैं। तो ये क्लोरीन इन लॉब्स को भरने का काम करता है, जिस वजह से जब ये क्लोरीन इस जगह को छोड़कर जाता है तो इस कार्बन के ऊपर क्या आ जाती है भैया? पॉजिटिविटी आ जाती है। जैसे इस कार्बन के ऊपर पॉजिटिविटी आती है तो आपको यहां पर ग्रुप मिलता है, कुछ ऐसा ग्रुप मिलता है कि भैया ये रहा मेरे पास में वो बेंजीन, यहां पर C डबल बॉन्ड ओ, इस कार्बन के ऊपर आया पॉजिटिव चार्ज, प्लस क्या निकल गया है? AlCl4 नेगेटिव यहां से निकल गया है। तो अब क्या होगा सर, ये जो आपने ग्रुप लेके रखा है ना, ये टूट जाएगा। कहां से टूटेगा? यहां से टूटेगा, जिस वजह से कार्बन पे क्या आएगी? पॉजिटिविटी आएगी। कार्बन पे यहां पर अगर पॉजिटिविटी आए और ये ग्रुप अब क्या बन चुका है? ये ग्रुप बन चुका है एक इलेक्ट्रोफाइल। और आप लोगों को यह पता होना चाहिए कि बेंजीन के अंदर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन सबसे इजीएस्ट रिएक्शन की कैटेगरी में आती है। तो यहां पर भी सेम काम होगा, सबसे आसान वाला यहां पर क्या करा जाएगा भैया? यहां पर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन परफॉर्म होगी। क्यों? क्योंकि बेंजीन की रिंग में ये इलेक्ट्रॉन उठकर जाएगा यहां पे, जिस वजह से यहां पर क्या जनरेट हो जाएगी रे? नेगेटिविटी। नेगेटिविटी कौन अट्रैक्ट करेगा? पॉजिटिविटी। तो फाइनल कंपाउंड आपको क्या मिल जाएगा? आपको मिलेगा सर ये रहा बेंजीन, ऐसा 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 और ऐसा। ये लो भैया बन गया आपके पास प्रोडक्ट। कौन सा यहां पर रिएक्शन यूज करा है? फ्रीडेल क्राफ्ट असाइलेशन प्रोसेस को यहां पे यूज करके रखा गया है। ठीक है भैया जी, गाड़ी आगे बढ़ाएं। Question number 26, write a test to detect the presence of double bond in a molecule. किसी मॉलिक्यूल के अंदर जो डबल बॉन्ड होता है उसको हमें यहां पर बताना है, राइट अ टेस्ट बताना है, एक टेस्ट आपको लिखकर देना है कि कैसे इसको आप बता सकते हो। बहुत सिंपल सा है। वैसे दो टेस्ट होते हैं, जितने भी आपके पास में अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं या डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड वाले होते हैं, तो एक होता है ब्रोमीन वाटर वाला टेस्ट, जहां पर ऑरेंज ब्राउन कलर का जो सॉल्यूशन रहता है वो कन्वर्ट हो जाता है कंप्लीटली कलरलेस में, और एक होता है मेरे पास में बेयर्स टेस्ट। उसको एक एक करके हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं ब्रोमीन वाटर टेस्ट की। तो भैया जब कभी भी मैं यहां पर ब्रोमीन वाटर टेस्ट लगाता हूं ठीक है, तो ब्रोमीन वाटर टेस्ट के अंदर क्या होगा कि सपोज आपके पास में यहां पर पड़े हुए हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, ये वाले पड़े हुए हैं। अब इसमें क्या मिलाया है, ब्रोमीन वाटर। ब्रोमीन वाटर में क्या हो जाएगा आपके पास में, ब्रोमीन वाटर में आपके पास मिलाया जाएगा bromine, Br single bond Br, ये कहानी हो जाएगी। तो भाई साहब कहानी बहुत सिंपल सी है, यहां पर मौजूद जो ऑरेंज ब्राउन कलर का सॉल्यूशन होता है, कलर तुम लोग लिख लेना रे, है, तो ये क्या होता है, यहां पे टूटेगा। कैसे टूटेगा, यहां पर ये इधर जाएगा, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव, ब्रोमीन इससे क्या होगा, यहां पर एक नेगेटिव एक पॉजिटिव, तो नेगेटिव पॉजिटिव वाले साथ में यहां पर जुड़ जाएंगे, कंपाउंड आपको यहां पर मिल जाएगा, इधर पर भी एक ब्रोमीन, इधर पर भी एक ब्रोमीन। तो अब ये क्या हो जाएगा भैया, ये हो जाएगा आपके पास में कलरलेस। तो जब भी ऐसी घटना होती है कि एक कलर्ड सॉल्यूशन आपके पास में कलरलेस बन गया, तो भाई साहब यहीं से तो टेस्ट पता लगता है। Chemistry क्या है, रंगों का खेल है Chemistry, जहां पे आप रंग बिरंगी रिएक्शंस को परफॉर्म करवाते। ठीक है भाई साहब, एक हो गया आपके पास में क्या, ब्रोमीन वाटर टेस्ट। दूसरा टेस्ट जो आप यहां पर लगाते हो, इसको थोड़ा सा हम लोग कलर को परिवर्तित कर लें। दूसरा टेस्ट जो आप लोग यहां पर लगाते हो, उस दूसरे टेस्ट को कहा जाता है बेयर्स टेस्ट। तो इसको भी लिख देते हैं भाई साहब जरा, इतना छोटा छोटा काहे हो गया भैया, नंबर चार पे आ जाओ। दूसरा जो टेस्ट होता है इसे कहा जाता है बेयर्स टेस्ट। ठीक है, अब बेयर्स टेस्ट की कहानी क्या होती है भाई साहब, बेयर्स टेस्ट की कहानी भी बहुत ज्यादा सिंपल होती है। देखो होता क्या है कि यहां पर पोटेशियम परमैंगनेट का यूज किया जाता है, परंतु पोटेशियम परमैंगनेट का यूज किस तरह से करते हैं वो सबसे ज्यादा आपके पास में इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। देखो होता क्या है कि जब कभी भी आपके पास रखे हुए पोटेशियम परमैंगनेट को आप यहां पर वाटर के साथ में कंबाइन करते हो, तो ये क्या कर देता है, ये कन्वर्ट हो जाता है MnO2 plus potassium hydroxide plus जो ऑक्सीजन रहता है इसके अंदर। ठीक है भैया जी, ये कहानी हो जाती है। तो इस तरह से क्या होता है, इसका ब्रेकडाउन होता है। तो यहां से जो ये तुम्हारे ऑक्सीजन निकले हुए हैं ना, ये ऑक्सीजन इस पोटेशियम हाइड्रोक्साइड की प्रेजेंस में ही क्या कर देते हैं, ऑक्सीडाइज कर देते हैं इसको। तो भैया यहां पर होगा क्या, तो कहानी बहुत सिंपल सी है कि जब कभी भी आपके पास में अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, मतलब ये डबल बॉन्ड वाला मॉलिक्यूल आपके पास प्रेजेंट होगा, तो इसमें करवाना होता है ऑक्सीडेशन। आपने यहां पर ऑक्सीडेशन करवा दिया in the presence of KOH। ठीक है, अब यहां पर यह भी ध्यान रखना, पहले भी वैसे मैं बता चुका हूं कि पोटेशियम परमैंगनेट जो होते हैं एसिडिक, बेसिक या न्यूट्रल तीनों मीडियम पे ही वर्क कर सकते हैं। तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से ऑक्सीडेशन करवाते हैं इन बेसिक मीडियम, तो बेसिक मीडियम पे ऑक्सीडेशन करवाने पर ये डायऑल ग्रुप बना देते हैं। अल्कोहल का जो ऑल होता है ना वही है, तो ये क्या कर देते हैं, डायऑल ग्रुप बना देते हैं। तो ये OH OH इस तरह से फॉर्म कर लेंगे। अब कहानी क्या होती है सर, हमें पता है पोटेशियम परमैंगनेट स्टार्टिंग में क्या करता है, पर्पल कलर देता है। पर्पल कलर से अगर ये पूरी तरह से कलरलेस हो जाते हैं तो उसको क्या कहा जाएगा भाई, उसको कहा जाएगा हमारे पास में कि बेयर टेस्ट क्या हो चुका है, कंफर्म हो चुका है। तो दो टेस्ट हैं आपके पास में, एक ब्रोमीन वाटर टेस्ट जहां पर आपके पास ऑरेंज ब्राउन कलर जो रहता है वो कलरलेस हो जाएगा, और दूसरा पोटेशियम परमैंगनेट का पर्पल कलर कलरलेस हो जाता है। नाउ बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की, जो कि बोलता है determine the unit of rate constant for the first and zero order reaction. भाई बहुत सिंपल सा है, बहुत ही सिंपल सा है। इसका मैंने पता तुम लोग को फॉर्मूला ही बताया था। ये होता है आपके पास में mole per litre to the power one minus n into second inverse, ये होता है, ठीक है। जीरो ऑर्डर और किसके लिए करना है, फर्स्ट ऑर्डर के लिए करना है। तो भाई साहब अगर मैं यहां पर जीरो ऑर्डर की बात करता हूं तो जीरो ऑर्डर के लिए क्या हो जाएगा आपके पास में, मोल पर लीटर की पावर वन माइनस जीरो, ठीक है। जीरो ऑर्डर के लिए n is equal to होता है जीरो, इंटू क्या चल रहा है मेरे पास में, सेकंड इनवर्स, तो इसको एज इट इज रहने दिया। सॉल्व करा तो क्या आ जाएगा मेरे पास में, mole per litre into second inverse, ये वाली कहानी आ जाएगी। सेकंड बात कर लेते हैं हम लोग यहां पर फर्स्ट ऑर्डर की। तो भैया अगर मैं बात करता हूं यहां पर फर्स्ट ऑर्डर की तो n is equal to one हो जाएगा। तो यहां पर जब आप लिखोगे mole per litre to the power one minus n into second inverse, तो n की वैल्यू हो जाएगी आपके पास में क्या, वन, वन माइनस वन जीरो। तो किसी की भी पावर जीरो यहां पर हो जाए तो क्या हो जाएगा, मोल पर लीटर की power zero into second inverse, zero का मतलब वन, तो फाइनल आंसर क्या आ जाएगा रे भाई मेरे पास में, सेकंड इनवर्स आ जाएगा। तो बस रे भैया इतनी सी कहानी है, इतनी सी कहानी में ये काम क्या हो जाएगा हमारे पास में कंप्लीट हो जाएगा। तो ये रहा फर्स्ट वाला क्वेश्चन। सेकंड वाले क्वेश्चन की बात करते हैं, show that time required for the completion of 99% of the first order reaction is twice the ninety-nine ninety percent of the completion of the reaction। मतलब क्या बोलता है सामने वाला, यहां पर क्वेश्चन नंबर टू में आपसे ये बोल रहा है कि भैया ये बताओ कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन को 99% कंप्लीट होने के लिए टू टाइम्स लगेगा 90% कंप्लीट होने का। ठीक है भाई साहब, ये क्वेश्चन पूछ के रखा हमने, बोला ठीक है जी कोई बात नहीं, करके दिखा देंगे सॉल्व, कौन सी बड़ी बात है इसमें भी। देखिए जी फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में जब कभी भी टाइम की बात करते हैं तो टाइम क्या निकलता है हमारे पास है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए। पेन का कलर फिर से पैसा हो गया है, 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 ऐसा कैसे, ऐसा कैसे, यहां से करो स्मॉल टिप पे। तो भाई साहब फॉर्मूला क्या होता है आपके पास में, T is equal to 2.303 divided by K, यहां पर हो जाएगा log A अपॉन में A माइनस एक्स, ये हमारे पास में फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब बस इसी फॉर्मूले के बेसिस पर सारा क्वेश्चन हम लोग निपटा देंगे। कैसे निपटा देंगे? अगर मैं बोलता हूं कि कोई रिएक्शन 99% हो चुकी है तो 99% होने का मतलब क्या हो जाएगा सर, यहां आ जाएगा 2.303 डिवाइडेड बाय K, यहां पर आ जाएगा log 99% हुई है, टोटल मास क्या माना जाएगा A, और अगर कोई रिएक्शन 99% कंप्लीट हो चुकी है तो 100 माइनस 99 क्या आएगा, 100 माइनस 99 कितना बच जाएगा रे मेरे पास में, 1 बच जाएगा। लिख देता हूं क्योंकि इसकी पीडीएफ भी जानी है, पीडीएफ जाएगी तो आप लोगों के पास में फिर सॉल्व करने में वहां पे समस्या ना आए। ये हो जाएगा, सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा मेरे पास में, ये आ जाएगा 2.303 डिवाइडेड बाय आ जाएगा के, और ये आ जाएगा मेरे पास में log 100। Log 100 को क्या लिख सकता हूं मैं, log 100 को यहां पर मैं एक काम कर सकता हूं, ऐसा लिख सकता हूं 2.303 डिवाइडेड बाय k, और यहां पर मैं लिख देता हूं इसको log 10 to the power 2, जिसको और सॉल्व करने पर at the end of the story 2.303 by k, और यहां पर आ जाएगा आपके पास में 2 आगे की तरफ। तो जैसे ही आपके पास में यहां पर आया मल्टीप्लाई में 2, और यहां पर क्या हो चुका है, log 10 हो चुका है, ठीक है। एक यहां पर यह बन चुका है। दूसरे वाले पे बात कर लेते हैं। 99% के बाद में यही रिएक्शन अगर 90% होती है तो 90% के रिगार्डिंग क्या किस्सा हो जाएगा, ये होगा 2.303 डिवाइडेड बाय k हो जाएगा, यहां पर आ जाएगा log 100 अपॉन में 100 माइनस 90। कंप्लीट सॉल्व करोगे तो क्या मिल जाएगा आपको, आपको मिल जाएगा कि T 90% में हमारे पास ही मिलता है, क्या मिलता है, कहां गया, ये मिलता है 2.303 डिवाइडेड बाय के, और यहां पर क्या आ जाएगा आपके पास में log 10 आ जाएगा। 100 और 100 माइनस 19 ये करा log 10 आ गया। अब देखो साफ दिखाई दे रहा है कि सर ये वाली वैल्यू जो है वो इस वाले वैल्यू के बराबर है, ये देखो, ठीक है, यहां पर सब कॉमन चल रहा है, सिर्फ 2 पे यहां पर आया है। तो आप यहां पर बोल सकते हो सर ये है मेरे पास इक्वेशन नंबर 1, ये है इक्वेशन नंबर 2। इक्वेशन 1 और 2 से ये बहुत अच्छी तरीके से प्रूफ हो जाता है कि कोई फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन जो 99% कंप्लीट होती है वो होती है 2 टाइम्स ऑफ 90% कंप्लीशन के। तो ये लो भाई साहब, कुछ नहीं करा है, सीधा सा फॉर्मूला बनाया, फॉर्मूले के अंदर वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करा है और सॉल्व करके रखा है, आंसर आ गया। ठीक है भैया जी, क्लियर हो गई बात। चलें आगे क्वेश्चन नंबर 28 पे। क्वेश्चन नंबर 28 बोलता है write the structure of the major product expected from the following reaction.
ये जो फॉलोइंग रिएक्शंस चल रही हैं इससे क्या मेजर प्रोडक्ट आपका एक्सपेक्ट करते हो? पहला मोनोनाइट्रेशन ऑफ थ्री मिथाइल फिनॉल। अब देखो नाइट्रेशन की बात करते हैं, नाइट्रेशन का मतलब क्या होता है जरा वो भी पता होना चाहिए। तो जब कभी भी हम लोग नाइट्रेशन की बात करते हैं तो नाइट्रेशन में क्या होता है, नाइट्रिक एसिड HNO3 को सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4 के साथ में कंबाइन किया जाता है, जिससे कि मेरे पास में नाइट्रो ग्रुप मिल जाता है NO2 पॉजिटिव वाला। ये जो NO2 पॉजिटिव होता है ये एक्चुअली में एक इलेक्ट्रोफिलिक ग्रुप होता है, इलेक्ट्रॉन को चाहता है, ठीक है। क्या होता है ये, एक इलेक्ट्रोफाइल होता है। और अगर ये आपके पास में इलेक्ट्रोफाइल्स हैं तो इलेक्ट्रोफाइल्स हमेशा बेंजीन की रिंग के साथ में बहुत जल्दी अटैच हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि सर बेंजीन के रिंग के साथ अटैच होने का इनका मेन कारण यहां पर यह होता है क्योंकि बेंजीन की रिंग रेजोनेंस की वजह से अपनी जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है उसको बढ़ा देती है। ठीक है रे भाई, ये कहानी है। तीन ऑप्शन देके रखे हुए हैं, तीन ऑप्शन में पहला वाला ऑप्शन, तीन ऑप्शन बोल रहा हूं, पहले वाले क्वेश्चन में बोल के रखा है कि अगर मोनोनाइट्रेशन होता है थ्री मिथाइल फिनॉल का, तो भाई साहब यहां पर मैं बात करता हूं थ्री मिथाइल फिनॉल की, तो फिनॉल है तो OH यहां पर आ जाएगा, थर्ड पोजीशन यहां पर आ जाएगी मिथाइल वाली, ये बन गया थ्री मिथाइल फिनॉल। इस पे मोनोनाइट्रेशन करवाना है। मोनोनाइट्रेशन का मतलब क्या, सिर्फ एक ही NO2 पॉजिटिव ग्रुप यहां पे जाता है। अब क्या होगा कि सर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन दो जगहों पर सबसे ज्यादा होता है, एक होता है सर ऑर्थो पोजीशन पे, एक होता है पैरा पोजीशन पे। तो आप यहां पर क्या बोलोगे सर, यहां पर यह पोजीशन है पैरा, ये पोजीशन और ये पोजीशन क्या है आपके पास में ऑर्थो है। तो नाइट्रो ग्रुप अगर आता है तो नाइट्रो ग्रुप ऑर्थो पे भी जा सकता है, पैरा पे भी जा सकता है, परंतु ध्यान रखना इस वाले पैरा पे ना डालते हुए इस वाले पैरा पे ए, इस वाले ऑर्थो पे ना डालते हुए इस वाले ऑर्थो पे डालना। रीजन क्या है उसका, क्योंकि सर यहां पर अगर मैं जाता हूं तो दो यहां पर फंक्शनल ग्रुप पड़े हैं, एक मिथाइल और एक हाइड्रोक्सी, इसको रिपल्शन का सामना कुछ ज्यादा करना पड़ेगा, तो इस वजह से थोड़ा सा हमारे नाइट्रो ग्रुप को बचाते हुए हम लोगों ने यहां पर दो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करके रखा हुआ है। सर एक प्रोडक्ट जो बनेगा यहां इस ऑर्थो पे क्या आ जाएगा आपका NO2 ग्रुप, और यहां पर चल रहा है आपका मिथाइल, प्लस एक प्रोडक्ट और बनेगा जिसके अंदर आप यहां पर यह बोलोगे कि यहां पैरा पोजीशन पे नाइट्रो ग्रुप आ चुका है, थर्ड पोजीशन पे मिथाइल है और फर्स्ट पोजीशन पे क्या है आपके पास में OH ग्रुप है। तो ये क्या हो जाएगा आपके पास में मोनोनाइट्रेशन हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं यहां पर डायनाइट्रेशन की, जब दो नाइट्रेशन यहां पे परफॉर्म करना है। अब तो बहुत ज्यादा आसान है, कैसे आसान है कि सर वही वाला ग्रुप है जहां पर आपके पास में थ्री मिथाइल फिनॉल रखा गया है, डाई नाइट्रेशन करना है, मतलब आपके पास में अब यहां पर ट्वाइस NO2 पॉजिटिव रखा गया है, दो पोजीशन पे जाएगा, एक ऑर्थो पे जाएगा और एक पैरा पे चले जाएगा। तो सिंपल सा मेरे पास यहां पर प्रोडक्ट फॉर्मेशन हो रहा है, जहां पर मैं बोलता हूं कि सर एक NO2 ग्रुप इधर चिपका दो, एक NO2 ग्रुप आप इधर चिपका दो, एक OH ग्रुप इधर चिपका दो और एक मिथाइल ग्रुप CH3 इधर पे चिपका दो, तो ये डाई हो गया। अगर बात करते हैं मोनोनाइट्रेशन ऑफ फिनाइल मिथेनोएट, ये बात करते हैं, ठीक है, यहां पर जगह बचेगी, हां थोड़ी सी जगह बच जाएगी, हो जाएगा। अब देखो आपके पास में मोनो करवा दिया, डाई करवा दिया, अब बात करते हैं यहां पर फिर से मोनो करवाना है, पर किसका करवाना है, फिनाइल मिथेनोएट का करवाना है। अब बात आती सर ये फिनाइल मिथेनोएट क्या होता है, तो जरा ध्यान देना। देखो आपके पास में जो बेंजीन होता है इसको हम फिनाइल बोलते हैं। कब फिनाइल बोलते हैं? जब ये आपके पास में C six H five होता है। फिनॉल अलग है, फिनाइल अलग है। इसके साथ में मिथेनोएट दे के रखा है। मिथेनोएट में क्या करके रखा है, मिथेन है, और साथ ही साथ में क्या दे के रखा है आपके पास में, ओएट ग्रुप दे के रखा हुआ है। यह कहानी चल रही है हमारे पास भाई, ठीक है। अब देखो <clears throat> मिथेनोएट में क्या हो जाएगा कि कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और यहां पर मीथेन आ जाएगा। मीथेन का मतलब क्या है रे भाई, CH3 है। ये लो भैया, यहां पर क्या करवाना है तुमको, मोनोनाइट्रेशन करवाना है। मोनोनाइट्रेशन करवाने के लिए जब कभी भी यहां पर आते हो तो आपके पास में वन मोल ऑफ NO2 पॉजिटिव यहां पे डालना होता है। अगर वन मोल है, चॉइसेस है, ऑर्थो पे जाए कि पैरा पे जाए, तो ऑब्वियस बात है कोई पागल ही होगा जो ऑर्थो पे जाएगा। ये कहां चला जाएगा, पैरा पे चले जाएगा। तो पैरा पे आपके पास में चला जाएगा NO2 ग्रुप, यहां पर आ जाएगा C double bond O O C H three, ठीक है, ये कहानी बन जाएगी। तो ये रहा ट्वेंटी एट्थ वाले का आंसर। नाउ फटाफट फुर्ती से बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की। तो जहां पर बोलता है एक an organic compound A which has a characteristic odour on treatment with a concentrated sodium hydroxide forms two compound B and C. एक कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड ए है, ठीक है, थोड़ा सा यहां पर बनाते चलते हैं। एक ऑर्गेनिक कंपाउंड हमारे पास में ए दे के रखा हुआ है जो कि has a characteristic order on treatment with concentrated sodium hydroxide. Concentrated sodium hydroxide के साथ में जब इसकी रिएक्शन करवाते हैं तो ये दो कंपाउंड बनाता है, एक बनाएगा बी और एक बनाएगा सी। फिर ये बोलता है compound B has a molecular formula C seven H eight O, C seven H eight O which one which on oxidation gives back A. ये क्या करता है कि जो आपके पास में ये जो बी बना हुआ है, अगर इस बी का आपने यहां पे ऑक्सीडेशन करवा दिया है, ठीक है, मतलब यहां से वापस ए मिल जाएगा अगर आपने यहां पर क्या करवा दिया है, इसका ऑक्सीडेशन करवा दिया है। Compound C is a sodium salt of an acid C of an acid where C when heated with soda lime. अच्छा, सोडा लाइम प्रोसेस आ गई है हमारे पास में, ठीक है भाई साहब, सोडा लाइम प्रोसेस है, कैल्शियम ऑक्साइड का उपयोग किया जाएगा, ठीक है भाई साहब, NaOH प्लस कैल्शियम ऑक्साइड का यूज किया जाएगा आपके पास में, yields a aromatic hydrocarbon D, तो इससे एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन क्या बन जाएगा, डी बन जाएगा। Reduce the structure of A B C and D, ये बोल के रखा हुआ है, ठीक है भाई साहब, ये कहानी देके रखी हुई है। अब देखो कंसंट्रेटेड सोडियम हाइड्रोक्साइड किस लिए जाना जाता है सर, ये जाना जाता है रिडक्शन के लिए। ध्यान देना, जो आपके पास में कंसंट्रेटेड सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है ये जाना जाता है रिडक्शन के लिए, और ये जहां पर यूज किया जाता है ना वो आपके पास में क्या कहलाता है भाई साहब, वो आपके पास में कहलाता है कानिजारो रिएक्शन, ठीक है, कानिजारो का है लिख दिया है मैंने, क्या कहलाएगा, कानिजारो या कन्नीजारो रिएक्शन कहलाता है, जहां पर रिडक्शन परफॉर्म किया जाता है, ठीक है। और ऐसे कंपाउंड का रिडक्शन परफॉर्म किया जाता है जिनके अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं होता है। नाउ केस नंबर वन ये रहा। अब बात कर लेते हैं आपके पास में केस नंबर टू की, कि भैया यहां पर आप ऑक्सीडेशन परफॉर्म करवा रहे हो। देखो कंसंट्रेटेड सोडियम हाइड्रोक्साइड है, कानिजारो रिएक्शन परफॉर्म होगी, दैट इज क्लियर. बी वाला क्या कर देगा, वापस से रिडक्शन को परफॉर्म, ऑक्सीडेशन को परफॉर्म करवा देगा। तो बस इतना ही ज्ञान लेकर हम गाड़ी को आगे बढ़ा सकते हैं। क्या गाड़ी आगे बढ़ाते हैं, जरा मैं इसको उठाकर यहां पटक दूं, इसको उठाकर मैंने यहां पर रख दिया है। अब जरा मैं गाड़ी बताता हूं किस तरह से आगे बढ़ेगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग कि भैया कानिजारो रिएक्शन जब कभी भी परफॉर्म होती है तो कानिजारो रिएक्शन की एक स्पेशलिटी होती है कि ये रिएक्शन यूज की जाती है वहां पर जहां पर होती है एब्सेंस ऑफ अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है, एब्सेंस ऑफ अल्फा हाइड्रोजन वाले ग्रुप में ये रिएक्शन परफॉर्म की जाती है। अगर देखा जाए बी में सात कार्बन है और ए में क्या होगा, ए में भी उतना ही होगा, परंतु सात कार्बन का एक ऐसा मुझे ग्रुप बनाना पड़ेगा जिसके अंदर beta A alpha hydrogen present ना हो। तो अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट ना हो तो ऐसा तो मेरे पास में एक ही ग्रुप होता है इतने सारे कार्बन्स वाला, वो होता है आपके पास में बेंजाल्डिहाइड, ठीक है, क्या होता है, बेंजाल्डिहाइड। यहां पर आपके पास क्या होगा, अल्फा कार्बन, जिसपे एक भी अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं है। तो यहां पर आप लगाओगे Cannizzaro reaction, concentrated sodium hydroxide को डालोगे, जिस वजह से जो आपका बेंजाल्डिहाइड है ये बेंजाल्डिहाइड कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, अल्कोहल में, CH2OH में कन्वर्ट हो जाएगा। साथ ही साथ में ये एक सॉल्ट भी बनाएगा, सॉल्ट आपके पास में क्या बन जाएगा यहां पर C double O N A, ठीक है, O negative Na positive, ये कहानी हो जाएगी। और ये हमको बहुत अच्छी तरीके से पता है कि अगर जो आपके पास में अल्कोहल है तो इस प्राइमरी अल्कोहल का आपने यहां पर ऑक्सीडेशन परफॉर्म करवा दिया तो वापस ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, अल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। रही बात यहां पर इस वाले की, तो इस वाले पर आपको क्या करना है, सोडा लाइम टेस्ट लगाना है। तो जब कभी भी आप सोडा लाइम टेस्ट लगाते हो किसी सोडियम सॉल्ट के ऊपर तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, बेंजीन में कन्वर्ट हो जाता है। बोला ना कि ये एक एरोमेटिक रिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये एरोमेटिक रिंग किसकी रहेगी, ये एरोमेटिक रिंग रहेगी बेंजीन की। तो ये लो भाई साहब, सारे प्रोडक्ट आपके पास में फॉर्म हो गए। कौन कौन से प्रोडक्ट कहां कहां क्या क्या बन के रखे हैं जरा बता देते हैं। ये वाला है आपके पास में ए, ये वाला है बी, ये वाला है सी और ये वाला क्या है आपके पास में डी बन के रखा हुआ है। ठीक है भैया जी, क्लियर हो गई बात। क्वेश्चन नंबर थर्टी पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी बोलता है कि जितने भी मोनोसैकेराइड्स होते हैं कंटेन करते हैं कार्बोनिल ग्रुप को, hence are classified as aldose और कीटोज। हाँ ठीक है, मोनोसैकेराइड जो अल्डिहाइड ग्रुप को कंटेन करते हैं तो उन्हें क्या कहा जाता है, अल्डोज कहा जाता है, और जो कीटोनिक ग्रुप को कंटेन करते हैं उसको कीटोज कहा जाता है। The number of carbon present in the monosaccharide molecule is also considered for classification. In which class of monosaccharide will you place fructose? ठीक है, फ्रक्टोज को कहां पे रखा जाएगा? भाई बहुत ही सिंपल सा आंसर है इसका। तो अगर आपको याद हो तो फ्रक्टोज कुछ ऐसा दिखाई देता है, CH2OH, C double bond O, H, OH, OH, H, OH, H, CH2OH। ठीक है, ये कहानी होती। कितने कार्बन है? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह कार्बन है। तो भाई साहब जब कभी भी आप फ्रक्टोज की बात करते हो तो फ्रक्टोज को रखा जाता है in the category of hexa ketose. ठीक है भाई साहब, हेक्सा कीटोज की कैटेगरी में रखा जाता है। कीटोनिक ग्रुप वाले और हेक्सा आपके पास में ग्रुप है, यहां पर छह कार्बन जुड़े होते हैं, हेक्सा कीटोज की कैटेगरी में इसको रखा जाता है। ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गई बात, सिंपल आंसर था। अगला आता है difference between following, one of the most important question जो कि आप लोगों को एग्जामिनेशन में पूछे जाने के काफी ज्यादा चांसेस होते हैं। अमाइलोज और अमाइलोपैक्टिन में क्या डिफरेंस होता है, ग्लोबुलर प्रोटीन और फाइब्रस प्रोटीन में क्या डिफरेंस होता है, साथ ही साथ में न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड्स में क्या डिफरेंस होता है। तो देखिए भाई साहब फटाफट फुर्ती से देख लेते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात कर लेता हूं अमाइलोज और अमाइलोपैक्टिन में, तो डिफरेंस क्या होता है। अमाइलोज स्ट्रेट चेन पॉलीमर होते हैं डी ग्लूकोज की, जबकि अमाइलोपैक्टिन जो होते हैं वो ब्रांच चेन पॉलीमर होते हैं डी ग्लूकोज का। क्या स्ट्रेट चेन और ब्रांच चेन। फिर बात करते हैं लिंक्ड जो होते हैं या जिसमें लिंकेज होती है 1,4 की ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज होती है, जबकि यहां पर अल्फा 1,4 एंड 1,6 की ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज होती है। भैया वो वाले आपको पता ही होगा ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज क्या होता है, वो ऑक्सीजन बीच में वो दो कार्बन दो शुगर वाले जो साइक्लिक वाले रहते हैं उसमें जुड़ा हुआ है। वाटर सॉल्यूबल होता है, ये वाटर इनसॉल्यूबल होता है। तीन डिफरेंस बताने हैं, पांच नंबर का क्वेश्चन है भैया, आराम से नंबर मिल जाएंगे। फिर बात कर लेते हैं ग्लोबुलर प्रोटीन और फाइब्रस प्रोटीन में क्या डिफरेंस होता है। तो ग्लोबुलर प्रोटीन जो होते हैं पॉलीपेप्टाइड चेन्स होते हैं जो कि अरेंज होते हैं कॉइल के फॉर्म पे। वहीं फाइब्रस प्रोटीन जो होते हैं वो क्या होते हैं, पैरेलल चलते हैं एक दूसरे के। जो लोग नॉनवेज खाते हैं उनको पता ही है कि जब कभी भी चिकन का ब्रेस्ट पीस खाया जाता है तो उसके अंदर जो वो प्रोटीन के धागे या रेशे निकलते, they are known as fibrous protein. फिर इसका शेप अगर बात की जाए स्फेरिकल होता है, जबकि इसके शेप की बात की जाए थ्रेड लाइक इसका शेप होता है। तो यहां पर आप एज इट इज इस आंसर को लिख सकते हो, चाहो तो टेलीग्राम की लिंक ज्वाइन करना, पीडीएफ वहां पर आपको अवेलेबल हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड्स की। न्यूक्लियोसाइड की बात की जाती है तो यहां पर न्यूक्लियोसाइड्स वो होते हैं जिसमें नाइट्रोजनस बेस होता है, covalently attached to a sugar. यहां पर कोवेलेंटली अटैच्ड होता है शुगर के साथ में राइबोज या deoxyribose but without phosphate group. क्या डिफरेंस है, बिना फॉस्फेट ग्रुप के ये अटैच होता है और यहां पर एक से तीन फॉस्फेट ग्रुप क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। अगला, several nucleosides analogues are used as antiviral और एंटी कैंसर एजेंट। ये वाला एमसीक्यू के तौर पे भी ध्यान रखना, एमसीक्यू में भी पूछा जा सकता है ये वाला पार्ट कि कौन को कहां पर यूज किया जाता है। तो कैंसर से बचाने वाली दवाई और वायरल फीवर, सॉरी वायरस से बचाने वाली दवाई जो एंटीवायरल दवाइयां वगैरह होती हैं, वहां पर न्यूक्लियोसाइड्स को आप देख सकते हो। वहीं न्यूक्लियोटाइड्स की बात की जाए तो जस्ट इसका अपोजिट है। Malfunctioning nucleotides are one of the main cause of cancer known today. ठीक है, जितने भी इसके मेल फंक्शन होते हैं तो वो क्या होता है, कैंसर का कॉज यहां पर क्रिएट करते हैं। पांच नंबर का क्वेश्चन है और साथ ही साथ में दो दो डिफरेंस बता देंगे तो भी चल जाएगा। तीन पार्ट में पूछा गया क्वेश्चन था। ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया क्या चल रहा है यहां। ठीक है जी, चलिए फिर हम लोग गाड़ी आगे बढ़ाते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ना शुरू कर देते हैं। तो भाई साहब अगला क्वेश्चन जो हमारे पास में है वो ये बोलता है, read the text carefully, answer the question. Okay भाई साहब, क्वेश्चन हमारे पास में क्या बोल के रखा है, द बॉइलिंग पॉइंट। अच्छा मतलब वो केस स्टडी वाले क्वेश्चन आ गए। ठीक है, सेक्शन डी पे पहुंच गए हैं। The boiling point elevation and the freezing point depression of solution have a number of particles application. Okay भाई साहब, बॉइलिंग पॉइंट ऑफ एलिवेशन और फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन मतलब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की बात करता है। फिर ये बोल रहे हैं कि आपके पास में इथाइलिनी ग्लाइकोल रखा हुआ है जो कि है this one is used in automobile radiator as an antifreeze because it lowers the freezing point of the coolant. The same substance also help to prevent the radiator coolant from boiling away by elevating the boiling point. ठीक है भाई साहब, अब देखो यहां पर आपके पास में काम का पॉइंट क्या है, जरा उस बात पे हम लोग यहां पे डिस्कशन कर लेते हैं। हमारे पास में काम का पॉइंट ये है, पहली बात तो एक इथाइलिन ग्लाइकोल नाम के सब्सटेंस की इन्होंने बात करके रखी है जिसका यूज किया जाता है ऑटोमोबाइल रेडिएटर्स के अंदर, ठीक है, जो कि क्या करते हैं वो कार का इंजन जो ठंडा रखते हैं एज एन एंटी फ्रीज, जो कि उसको जमने से बचाता है। It lowers the freezing point. अब ये क्या करता है, फ्रीजिंग पॉइंट को यहां पे कम कर देता है। मतलब क्या हो गया भाई साहब कि जैसे आप लोगों को पता होगा जो ठंडे इलाके होते हैं जहां पर जीरो डिग्री से भी कम टेम्परेचर रहता है, तो वहां पर क्या होता है कि जो आ, कार के रेडिएटर्स होते हैं उसमें इसको डाला जाता है ताकि वो फ्रीज ना हो जाए, जो आपने सॉल्यूशन डाल के रखा है ना वो फ्रीज ना हो जाए। ऑफ द कूलेंट, जो उसका कूलेंट रहता है जो इंजन को ठंडा रखता है। The same substance also helps to prevent the radiator coolant from boiling away, और यही का यही सेम सब्सटेंस जो होता है prevent the radiator coolant from boiling away by elevating the boiling point. ये क्या करता है, बॉइलिंग पॉइंट में एलिवेशन करके इसको यहां पर बचाता है या रोकता है। Ethylene glycol has a low vapour pressure. अब ये बोलता है इथाइलिन ग्लाइकोल का जो वेपर प्रेशर होता है वो कम होता है। We can also use glycerol. Ethylene glycol की जगह हम लोग ग्लिसरॉल भी यूज कर सकते हैं as an antifreeze. In order for the boiling elevation to occur the solute must be non volatile. Solute कैसा होना चाहिए आपके पास में, नॉन वोलेटाइल होना चाहिए अगर आपको बॉइलिंग पॉइंट में एलिवेशन की रिक्वायरमेंट है तो। परंतु यहां से एक मतलब समझना कि इथाइलिन ग्लाइकोल का लो वेपर प्रेशर होता है और वेपर प्रेशर अगर किसी चीज का कम है तो ऑब्वियस बात है उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या जा रहा है, हाई जा रहा है। फिर बोल के रखा है the solute must be non volatile but no such restriction applies to freezing point. यहां पर फ्रीजिंग पॉइंट के ऊपर ऐसा कोई भी रेस्ट्रिक्शन अप्लाई नहीं होता है, मतलब डिप्रेशन फ्रीजिंग पॉइंट के ऊपर। For example methanol a fairly volatile liquid that boils only 65 degree centigrade is sometimes used as a antifreeze in automobile radiators. ले देकर एक कहानी सुनाई गई है।
उस कहानी के तहत ये बताया गया है कि ठंडे प्रदेशों में जो ऑटोमोबाइल्स के रेडिएटर्स होते हैं, जो गाड़ियों को ठंडा रखने का काम करते हैं, वहां पर एंटी फ्रीजिंग एजेंट के तौर पर इथाइलिनी ग्लाइकोल को डाला जाता है। क्यों डाला जाता है? क्योंकि ये क्या कर देता है, ये लोअर कर देता है फ्रीजिंग पॉइंट को, ठीक है। जहां जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर जमना था, अब जीरो से भी और कम सेंटीग्रेड तक ये सर्वाइव कर सकता है। The same substance also helps to prevent the radiator coolant from boiling away by elevation the boiling point. Same substance जो आपने कूलेंट डाल के रखा हुआ है इथाइलिन ग्लाइकोल, ये क्या करता है, जब कभी भी आप कार के रेडिएटर के अंदर जो वो कूलेंट्स होते हैं ना, उसके अंदर आप मिला देते हो, तो होता क्या है कि जब आप इसे मिलाते हो तो ये दो काम करता है, एक तो ठंड में जमने से बचाता है और दूसरा काम ये करता है गर्मी में उड़ने से बचाता है। गर्मी में ये क्या हो जाएगा, उड़ जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि आसपास का एटमॉस्फेयर गर्म है, एनर्जी मिल रही है। ठंडी में जम जाएगा, क्यों? क्योंकि हीट आपने इसमें से ड्रॉ कर ली है। तो यहां पर वही बोल के रखा है, prevent radiator coolant from boiling away by elevation the boiling point. ये क्या करता है, बॉइलिंग पॉइंट में एलिवेशन क्रिएट कर देता है, जो कि हमारे पास में क्या हो जाएगा, एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के तहत आ जाएगा। चार होती है ना, relative lowering in vapour pressure, elevation in boiling point, depression in freezing point and osmotic pressure. तो उसी में से एक property elevation in boiling point का यूज करके ये क्या करता है, गर्मी में उड़ने से बचाता है और ठंडी में जमने से बचाता है। Ethylene glycol has a low vapour pressure, we can also use glycerol as an antifreeze. अब देखो बॉइलिंग पॉइंट क्या है, एलिवेशन है, ज्यादा है, तो ऑब्वियस बात है अगर ज्यादा टेम्परेचर पे बॉइल होगा तो एलिवेशन उसके अंदर क्या हो जाएगा, ज्यादा होगा, और इसी वजह से क्या हो जाएगा कि भैया उसका वेपर प्रेशर लो हो जाएगा। वी, और फिर क्या बोलता है, we can use glycerol as an antifreeze. हम ग्लाइकोल, इथाइलिनी ग्लाइकोल के जगह ग्लिसरॉल को भी यूज कर सकते हैं as an anti freezing agent. In order of for boiling uh, boiling point elevation to occur, the solute must be non-volatile. अब यहां पर elevation in boiling point के लिए क्या चाहिए, non-volatile solute की रिक्वायरमेंट होती है, but no such restriction applies to freezing point. Freezing point के लिए इसकी कोई जरूरत नहीं होती। कोई एक एग्जांपल दे के रखा हुआ है, methanol a fairly volatile liquid that boils only 65 degree centigrade is sometimes used as a antifreeze in automobile radiators. ठीक है, मतलब आपको ये सामने ने पहले ही बताया था कि आपका एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट होना चाहिए, बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होना चाहिए, तब जाकर आप क्या कर सकते हो, इसको यूज कर सकते हो। कहां पर, वहां जब उड़ने से बचाना था। पर जब जमाने की बात करूंगा, फ्रीज करने की बात करूंगा, तो फ्रीज करते टाइम पर हमारे पास में वो एलिवेशन की कोई जरूरत नहीं पड़ती है। जरूरी नहीं है कि इथाइलिनी ग्लाइकोल और साथ ही साथ में जो आपके पास में कौन सा था, ग्लिसरॉल, इसके जैसा कोई आप सब्सटेंस यूज करो जो कि नॉन वोलेटाइल हो। आप चाहो फ्रीज करने के लिए volatile substance C H three O H को भी यूज कर सकते हो, जो कि फिफ्टी, सिक्सटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पर ही बॉयल हो जाता है।
ठीक है भाई साहब, ये कहानी है। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया क्या क्या बोल के रखा है। तीन चार पॉइंट बोल के रखे हैं, उसी पॉइंट पे मैं डिस्कशन के हिसाब से आपको ये सारी चीजें समझा देता हूं। ठीक है भैया जी, क्लियर हो गया। इरेज हो जा, तो भी इरेज हो जा भाई, हो जा पूरा इरेज हो जा, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो भाई साहब, इसके रिगार्डिंग हम जरा क्वेश्चन को समझ लेते हैं। अब यहां पर यह बोल के रखा हुआ है कि भाई साहब आपके पास में ethylene glycol, out of ethylene glycol and साथ ही साथ में बोल के रखा है C H three O H, A C six H twelve O six बोल रहा हूं मैं, हमारे पास में ये तो वो है ना C six H twelve O six क्या होता है, वो आपके पास में ग्लूकोज या फ्रक्टोज होता है। ठीक है, out of this and this which is better reagent for depression in freezing point but not for the elevation in boiling point. अब मैंने क्या बोला था, यहां पर फ्रीजिंग पॉइंट में कभी भी कम बॉइलिंग पॉइंट होना डिस्कशन नहीं किया जाता है। हम लोगों ने ये पढ़ के रखा हुआ था, जस्ट लास्ट वाली लाइन में ही था कि जो आपके पास में रखा हुआ मेथनॉल होता है ये क्या होता है, 65 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही बॉईल हो जाता है, मतलब इसका बॉइलिंग पॉइंट 65 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। परंतु इसका यूज हम लोग कहां कर सकते हैं, as a anti freezing reagent के तौर पे कर सकते हैं। शुगर यहां पर नहीं कर सकते हैं भाई साहब, क्योंकि शुगर के अंदर क्या हो जाएगा, शुगर आपके पास में यहां पर मिक्सअप हो जाएगी। और साथ ही साथ में यहां पर साफ लिख के रखा हुआ था कि जो आपके पास में मेथेनॉल होता है वोलेटाइल नेचर का होने की वजह से ज्यादा अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा और क्या कर देगा, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट को क्रिएट कर देगा। ये वाली कहानी है रे भाई। अगला, will the depression in freezing point be same or different for uh, uh, different if 0.1 moles of sugar or 0.1 mole of glucose is dissolved in 1 liter of water। ठीक है, ये बोलता है कि क्या डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट में कोई डिफरेंस आएगा अगर 0.1 मोल्स ऑफ शुगर डाली जाए या 0.1 मोल्स ऑफ ग्लूकोज डिसॉल्व की जाए वाटर के अंदर, तो भैया कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा, और आएगा भी तो बहुत माइनर डिफरेंस होगा। रीजन बहुत सिंपल सा है, बिकॉज दोनों के रिगार्डिंग अगर मैं यहां पर बात करता हूं तो दोनों का नेचर कैसा है हमारे पास में, नॉन वोलेटाइल नेचर है। नॉन वोलेटाइल नेचर मतलब क्या, जिनकी भाप नहीं बन सकती है। अगर मैं बात करता हूं मेथेनॉल की तो ये भाप बनकर उड़ सकता है, परंतु मैं बात करता हूं सुक्रोज की या मैं बात करता हूं ग्लूकोज की, तो ये क्या करते हैं, पानी के साथ कंबाइन होकर भाप बनकर नहीं उड़ सकते। अगर भाप बनकर नहीं उड़ सकते तो ऑब्वियस बात है डिप्रेशन फ्रीजिंग पॉइंट यहां पर क्या हो जाएगा, दोनों का लगभग सेम रहेगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसके अंदर, यहां पर यह बोला था इस लोगों ने कि क्या इनके अंदर depression freezing point must be same और डिफरेंट, तो आप यहां पर क्या बोल दोगे कि क्या होने वाला है, सेम होने वाला है। अगला, 124 gram of each of two reagent glycerol and glycol are added in 5 kg of water of the radiators of, uh, in the two cars, which one is better for the car, justify your answer. अब देखो भाई साहब, ग्लिसरॉल और ग्लाइकॉल की अगर आप लोग बात करते हो तो ध्यान रखना जो ग्लाइकॉल होता है ये ज्यादा अच्छा यहां पर क्या होता है, रीएजेंट होता है एज कंपेयर टू ग्लिसरॉल के। रीजन यहां पर सेम वही वाला आ जाता है, वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल नेचर वाला। अगर मैं बात करता हूं ग्लाइकॉल की तो ग्लाइकॉल आपके पास में क्या होता है, नॉन वॉलेटाइल कैरेक्टरिस्टिक का होता है, जिस वजह से अब ये क्या करता है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट को बहुत अच्छी तरीके से यहां पर शो कर पाएगा। तो बस रे भाई इतना सा आंसर है, यही बोल के रखा, दोनों को सेम क्वांटिटी में मिलाया, परंतु ध्यान रखना ग्लाइकॉल जो होता है अपने नॉन वोलेटाइल कैरेक्टरिस्टिक की वजह से क्या होगा, ज्यादा अच्छी तरीके से डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट को शो कर पाएगा। लास्ट में बोलता है इसी का और वाला question, it If the cost of glycerol, glycol or methanol are the same, then what would be the sequence of the economy to use this compound as a antifreeze? क्या सीक्वेंस होगा as a antifreezing agent आप इसको यूज करना चाहो तो भैया क्या सीक्वेंस होगा? सबसे पहले ध्यान रखना, सबसे पहले आएगा मिथेनॉल जो कि होता है C H three O H, उसके बाद में क्या आ जाएगा, उसके बाद में आ जाएगा ग्लाइकोल G L Y C O L, और सबसे लास्ट में क्या आ जाएगा, ग्लिसरॉल। ठीक है, इसको ऐसे नहीं, ग्लाइकोल, अरे ग्लाइकोल, उसके बाद में क्या आ जाएगा मेरे पास में भाई साहब, मेरे पास में आ जाएगा ग्लिसरॉल। तो बस रे भाई इतनी सी कहानी होती है, क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। तो बस भैया जी इतनी सी सिचुएशन होती है। चलिए जी, तो इसी बात पे अब हम लोग यहां पर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं कि भैया अगला क्वेश्चन हमें क्या बोलता है। अगले क्वेश्चन की जब कभी भी मैं बात करता हूं तो अगला क्वेश्चन हमें यहां पर बोलता है, वापस से वही क्वेश्चन आ जाएगा, read the text carefully and answer the following question. मतलब क्या है भाई साहब, ये वापस से हमारे पास में वो केस स्टडी वाला क्वेश्चन देके रखा हुआ है। अब देखो भैया केस स्टडी वाले क्वेश्चन में जाना भाई, तुम काहे नहीं जा रहे हो, पेन हाँ जा, ठीक है हो गया। देखो क्या क्वेश्चन बोल के रखा है, the F block consist of two series. F block के अंदर दो सीरीज होती है, एक होती है लेंथेनॉइड्स और एक होती है एक्टिनॉइड्स। ठीक है भाई साहब, पता है हमको, एक लेंथेनॉइड होती है, एक्टिनॉइड्स होती है। The 14 elements following actinium, because lanthanum closely resemble to lanthanoids, the chemistry of actinoids is much more complicated. अब देखो यहां पर क्या बता के रखा हुआ है कि जो डी ब्लॉक एलिमेंट होता है आपके पास में लेंथेनॉइड, लेंथेनॉइड से बहुत क्लोजली रिजेंबल करते हैं कौन, लेंथेनियम्स, मतलब उसके ग्रुप वाले ए, लेंथेनॉइड्स क्या करते हैं, काफी ज्यादा क्लोजली रिजेंबल करते हैं लेंथेनम से। लेंथेनियम हमारे पास में क्या होता है, डी ब्लॉक एलिमेंट होता है। ठीक है भाई साहब। The chemistry of the actinoid is much more complicated. Okay भाई साहब, फिर क्या बोलता है, the complication arise partially owing the to the occurrence of a wide range of oxidation state in these elements and partially because their radioactivity creates special problems in studies. अब जो प्रॉब्लम बोला था या बोला जाता था कि भैया जो इसका मच मोर कॉम्प्लिकेटेड बिहेवियर होता है वो दो वजह से होता है। एक तो होता है भाई साहब इसकी wide range of oxidation state, मतलब क्या करता है कि ये यहाँ पे जब बात करते हो तो वो मल्टीपल ऑक्सीडेशन स्टेट को शो करता है, प्लस वन से प्लस सेवन तक की ऑक्सीडेशन स्टेट को शो करता है। साथ ही साथ में दूसरी प्रॉब्लम जो क्रिएट होती है वो क्रिएट होती है भाई साहब इसकी रेडियो एक्टिविटी की वजह से। रेडियो एक्टिविटी का मतलब क्या होता है, बिना किसी एक्सटर्नल फोर्स के भी अगर लगातार एनर्जी बाहर इमिट होती जाती है, they are known as radioactive substance. फिर क्या बोल के रखा है, creates special problem in their study. The overall decrease in atomic and ionic radii from lanthanum to lutetium is called lanthanide contraction is a unique feature in the chemistry of the lanthanoids. In the lanthanoids lanthanum से लेंथेनियम। ठीक है भैया, ये वाली कहानी मतलब वही है, सीरीज में आगे लेफ्ट टू राइट जाने पर क्या होता है, हम लोगों को मालूम है कि इसका जो साइज होता है वो डिक्रीज हो जाता है। फिर बोल के रखा है कि भैया ये जो ग्राफ है इस सीरीज को समझ आ रहा है कि कैसे आपके पास में एटॉमिक नंबर धीरे-धीरे करके क्या बढ़ रहा है, बढ़ रहा है। एटॉमिक नंबर के बढ़ने की वजह से जो एटॉमिक रेडियस है धीरे-धीरे करके क्या हो रही है, कम हो रही है, जिसको कहा जाता है लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन, जिसके बेसिस पर आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन क्या बोल के रखा है, which metal is the first transition series three D series जिसको कहा जाता है, exhibit plus one oxidation state most frequently and why. अब देखो क्वेश्चन क्या दे के रखा, मतलब कहानी सारी कहां से दे के रखी हुई थी, एफ ब्लॉक एलिमेंट की, परंतु यहां पर क्वेश्चन कहां से पूछ लिया है, थ्री डी सीरीज में से पूछ लिया है। तो भाई साहब समझना इसको जरा, थ्री डी सीरीज में से अगर पूछा है तो थ्री डी सीरीज कौन सी होती है हमारे पास में, स्कैंडियम वाली। तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर आपके पास में स्कैंडियम से लेकर जो वो जिंक तक होता है ना, ये वो वाली सीरीज होती है। और इस <coughs> सॉरी इस सीरीज के अंदर प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट कौन एग्जिबिट करता है सर, एक ही एलिमेंट होता है कॉपर, सी यू प्लस वन वाली ऑक्सीडेशन स्टेट को ये शो करता है। ठीक है, अगला, the transition metal with the exception of zinc, cadmium and mercury are hard and have melting and boiling point and have high melting and boiling point. इसका आंसर बताना है।
कि ये बोल के रखा है जितने भी ट्रांजिशन मेटल्स होते हैं, मतलब डी ब्लॉक Elements होते हैं, उनके अंदर ये जो ऑक्सीडे जो हाई मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट होता है और हार्ड होते हैं नेचर में, वो क्यों होते हैं? सर बहुत सिंपल सा आंसर है, इनके बीच में क्या होते हैं, मेटालिक बॉन्ड होते हैं। और बोला जाए अच्छे से तो इनके बीच में क्या होता है, स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड होता है। ये ध्यान रखना, स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड होने की वजह से जो आपके पास में डी ब्लॉक Elements होते हैं वो क्या होते हैं, काफी ज्यादा हार्ड होते हैं, साथ ही साथ में उनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट भी काफी ज्यादा हाई होता है। अगर आप लोगों को ये पता हो नहीं हो कि भैया ये हार्ड क्यों होते हैं, क्या कहानी है, और यहां पर एक्चुअल में मेटालिक बॉन्ड होते क्या है, तो आपको बता दिया जाए जितने भी आपके पास में ये ऐसे मेटालिक आयंस होते हैं, ठीक है, ये मेटल के जो एटम्स होते हैं ना, वो क्या करते हैं, वो इन इलेक्ट्रॉनों के बीच में यहां बैठे हुए रहते हैं, जिन्हें कहा जाता है सी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो ये जितने भी आपके पास में मेटल के कैटायंस होते हैं, ये सारे के सारे नेचर कैसा करते हैं, पॉजिटिव पॉजेस करते हैं। ये पॉजिटिव वाले मेटल्स इन नेगेटिव इलेक्ट्रॉनों के समुद्र के बीच में इतनी अच्छी तरीके से वहां पर पकड़ बनाकर बैठ जाते हैं कि इनको तोड़ पाना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इसी को क्या कहा जाता है, मेटालिक बॉन्ड कहा जाता है। जिंक, कैडमियम और मर्क्यूरी को अगर छोड़ दिया जाए तो हर कोई इस तरह के स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड को पजेस करते हैं, जिस वजह से वो काफी ज्यादा नेचर में हार्ड होते हैं, साथ ही साथ में उनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, हाई होता है। अगला, both O2 and F2 stabilize high oxidation state. O2 और F2 क्या होते हैं, नेचर में काफी ज्यादा नेगेटिव होते हैं, साथ ही साथ में ये स्टेबलाइज कर सकते हैं हाई ऑक्सीडेशन स्टेट को of transition metal, but the ability of oxygen to do so exceeds that of fluorine, give reason. अब यहां पर क्या बोलता है कि यहां पर यह बोलता है कि ability of oxygen to do so exceed that of fluorine, मतलब ऑक्सीजन जो होता है वो फ्लोरीन से ज्यादा आगे निकल गया, उसको एक्सीड कर गया है। अब पूछा गया कि भैया ऐसा क्यों, जरा उसका रीजन बताओ। तो भाई साहब बहुत सिंपल सा आंसर है। अगर मैं बात करता हूं ऑक्सीजन की, ठीक है, तो O2 क्या करता है, ऑक्सीजन डबल बॉन्ड पजेस करता है, जबकि फ्लोरीन की बात करता हूं, फ्लोरीन सिंगल बॉन्ड पजेस करता है। तो क्या होगा भैया, जिसके पास में डबल बॉन्ड को पजेस करने की पावर ज्यादा होगी वो उतनी ही ज्यादा ताकत से क्या कर पाएगा, सामने वाले को खींच पाएगा। क्यों? क्योंकि डबल बॉन्ड के रिगार्डिंग हमने देखा था ना कि डबल बॉन्ड में बॉन्ड लेंथ कम हो जाती है, तो बॉन्ड लेंथ कम होने की वजह से वहां स्टेबिलिटी बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं, जिस वजह से ऑक्सीजन अगर कहीं पर अटैच होता है तो ज्यादा स्ट्रॉन्ग तरीके से अटैच होगा as compare to fluorine. ठीक है भैया, क्लियर हो गई बात। चलो जी आगे बढ़ते हैं। The atomic radii of the metal of the third 5d series of the transition elements are virtually the same as those of the corresponding member of the second 4d series. Give reason. ठीक है, क्या क्वेश्चन बोल के रखा है कि जो एटॉमिक रेडियाई होती है मेटल्स की of the third 5d series of the transition elements are virtually the same as those of the corresponding members. इनकी जो आ, आ, क्या बोलते हैं, इसकी जो आयनिक रेडियाई होती है वो क्या होती है, corresponding the same member same होती है। ठीक है, अब ये बोलता है कि भैया ऐसा क्यों होता है, उसका जरा रीजन दीजिए। ठीक है भाई साहब, चलो इसका रीजन तुमको बताते हैं अभी। ठीक है, अब देखो यहां पर क्वेश्चन सिंपल सा बोल के रखा था आपके पास में 5D series और 4D series के अंदर बोल के रखा था आयनिक रेडियाई सिमिलर क्यों होती है। सिमिलैरिटी का हमारे पास में भैया एक सबसे खास इंपॉर्टेंट रीजन होता है, उस रीजन को कहा जाता है लेंथेनॉइड एंड एक्टेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है भाई साहब, जो ये सिकुड़ जाते हैं ना, इसे क्या कहा जाता है, लेंथेनॉइड एंड एक्टेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन कहा जाता है। लेंथेनॉइड और एक्टेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन की जो कहानी होती है उसके रिगार्डिंग आप लोगों को यहां पर समझने वाली बात यह निकल कर आती है कि भाई मेरे कि लेंथेनॉइड और एक्टेनॉइड में जो कॉन्ट्रैक्शन होता है तो साइज श्रिंक होता है। श्रिंक होने की वजह से यहां पर जो सिमिलैरिटीज होती हैं वो धीरे धीरे करके बढ़ना चालू हो जाती हैं। तो वैसे तो रीजन आपके पास में लेंथेनॉइड और एक्टेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन है, परंतु अगर आप लोग को नहीं पता है कि ये क्यों होता है तो उसका भी रीजन जान लो। ये होता है because of poor shielding effect of F orbitals. F orbitals के यहां पे पुअर शील्डिंग इफेक्ट होने की वजह से ये घटना होती है। ठीक है भैया, क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। गड्डी आगे बढ़ावें, गड्डी आगे बढ़ावें, गड्डी यहां थोड़ी ना आगे बढ़ेगी, गड्डी बढ़ेगी हमारे पास में कहां से आगे, डेस्कटॉप पे आ जाओ। ठीक है, यहां से गड्डी आगे बढ़ जाएगी। तो बस सिंपल सा आंसर है कि ये पूछा था कि भैया ऐसा क्यों होता है, तो रीजन दे देना sir because of lanthanoid and actinoid contraction. One of the सबसे ज्यादा प्रिडिक्ट करा गया इसका जो आंसर होता है वो यही होता है, कॉन्ट्रैक्शन वाला ही, क्योंकि उसके बाहर ऐसा कुछ इसमें से आता भी नहीं है। ठीक है भैया, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बोलता है कि conductivity of 0.0241 molarity acetic acid, मतलब बात करते हैं तो भाई साहब यहां पर जो ये वैल्यू दे के रखी हुई है, ये वैल्यू किसकी है, ये वैल्यू आपके पास में दे के रखा हुआ है एसिटिक एसिड का कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन बोल दो या इसको बोल दो मोलैरिटी, एक ही बात होती है रे भाई। कहानी नंबर वन। फिर बोल के रखा है कि कंडक्टिविटी कितनी है हमारे पास में 7.896 10 टू द पावर माइनस का 5 सीमन सेंटीमीटर इनवर्स। ठीक है, सीमन या कई लोग साइमन भी बोलते हैं, तो ये क्या हो जाता है, काप्पा की वैल्यू है। फिर बोलता है calculate the molar conductivity if for acetic acid is this.
मतलब क्या, अगर यहाँ सेंटीमीटर स्क्वायर मोल इनवर्स देके रखा हुआ है तो ये क्या है हमारे पास में, इसका स्टैंडर्ड मोलर कंडक्टिविटी देके रखा हुआ है। बोलता है what is the dissociation constant, इसका डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या होगा। डिसोसिएशन कांस्टेंट के रिगार्डिंग आप क्या करते हो, आप बात करते हो के की, फॉर्मूला होता है सी अल्फा अपॉन में वन माइनस अल्फा। ठीक है भैया, ये वाली कहानी होती है हमारे पास में। तो बस रे भाई, ये सिचुएशन पे हम लोगों को लेकर आना है और हमारा क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। ठीक है भाई साहब, चलिए जी गाड़ी आगे बढ़ाते हैं, देख लेते हैं इसका आंसर क्या क्या आ रहा है। सबसे पहले कंडक्टिविटी और ये दे के रखा हुआ है, पहली मोलर कंडक्टिविटी को हम लोग फाइंड आउट कर लेते हैं। अगर आप लोग यहां पर बात करते हो कि क्या क्या देखा, अच्छा पहले डाटा तो लिख लूं, बिना डा, बिना डाटा लिखे तो काम भी कैसे चलेगा। डाटा के रिगार्डिंग हमारे पास में यार मेरे को फिर ये चीज बड़ी दुखदाई होती है, दोनों को इधर से उधर लेकर जाना पड़ता है। ठीक है, हाँ इसको अब लेकर आ गया हूं, अब बात नहीं है। अब हमारे पास में दे के रखा है कंसंट्रेशन, मेरे पास लिखा हुआ तो है कंसंट्रेशन हमारे पास में दे के रखा हुआ है zero point zero zero two four one, zero point zero zero two four one यहां पर दे के रखा है मोल पर लीटर। फिर उसके बाद में दे के रखा हुआ था अगली वैल्यू कापा की, कापा की वैल्यू आपके पास में दे के रखी हुई है seven point eight nine six into ten to the power कितना था, माइनस का five siemens into metre inverse. ठीक है भाई साहब, ये दे के रखा हुआ था। और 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 उसके बाद में क्या दे के रखा हुआ था आपके पास में, स्टैंडर्ड मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू दे के रखी हुई है 390.5। ठीक है, ये दे के रखी हुई है आपके पास में 390.5। और कुछ दे के रखा हुआ है क्या? नहीं रे भाई, भाई इतना ही अपने पास में दे के रखा हुआ है और कुछ भी नहीं है। ठीक है भाई साहब, तो भैया इतना ही वैल्यू। हाँ अब देखो इसके बेसिस पर क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं कि भाई साहब यहां पर क्या कहानी होगी। तो क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले आपको बोला था मोलर कंडक्टिविटी फाइंड आउट करो, तो मोलर कंडक्टिविटी आपके पास में क्या हो जाएगी भैया, कापा इंटू थाउजेंड अपॉन में जो इसकी मोलारिटी होती है वो, ये इसका पहला फॉर्मूला बन जाएगा। जैसे यहां पर वैल्यू रखते हो तो कापा की वैल्यू क्या है, seven point eight nine six into ten to the power minus का फाइव मल्टीप्लाइड बाय ये आ जाएगा वन थाउजेंड डिवाइडेड बाय मोलारिटी कितनी दे के रखी हुई है zero point zero zero two four ये दे के रखा है। ठीक है भैया, इसको मैंने पहले सॉल्व कर लिया था, डायरेक्ट आंसर बताता हूं। आंसर आ रहा है हमारे पास में थर्टी टू पॉइंट सेवन सिक्स। अच्छा ये वाला मीटर क्यों लिखा है, ये भी सेंटीमीटर इनवर्स है ना, ये वाला भी सेंटीमीटर इनवर्स है। और ये वाला क्या निकला था हमारे पास में, ये वाला हमारे पास में स्क्वायर में निकला था ना, है ना। एक तो यूनिट के इसमें क्या मामले करके रख दिए इसने, साइमन इंटू सेंटीमीटर इनवर्स और सेंटीमीटर स्क्वायर मोल इनवर्स। ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर मोल इनवर्स। रे रे क्या कर रहे हो भाई, Mole inverse, ठीक है, ये कहानी दे के रखी हुई थी। अब भैया इसको जो सॉल्व करके रखा आंसर आ रहा thirty two point seven six आ रहा है आपके पास में, ठीक है। तो यहां पर लिख देता हूं thirty two point seven six, ये वाली कहानी आ गई। अब इस कहानी के बाद में अगला हमारे पास में क्या था कि सर इसका आपको यहां पर ये कांस्टेंट की बात करनी थी, डिसोसिएशन कांस्टेंट के निकालना था। फॉर्मूला क्या निकला था मेरे पास, सी अल्फा अपॉन में वन माइनस अल्फा, ये वाली वैल्यू निकल कर आई हुई थी, है ना। तो इसके लिए किसकी जरूरत पड़ती है हमें, यहाँ पे अल्फा की जरूरत पड़ती है। अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे अल्फा कहां से आएगा, तो मोलर कंडक्टिविटी और molar conductivity at infinite dilution, ये फॉर्मूला हमारे पास रहता है। दोनों ही वैल्यू मेरे पास में देके रखी हुई है। एक वैल्यू हमारे पास में 32.76, तो जरा मैं इसको लिख देता हूं 32.76 which is divided by infinite dilution पे कितना चल रहा है मेरे पास में 390.5। इसको जब मैं सॉल्व करता हूं तो भाई साहब हमारे पास में वैल्यू आ रही है 0.084, ठीक है, क्या आ रहा है 0.084, ये वाली वैल्यू आ रही है। तो जैसे आपके पास में अल्फा की वैल्यू निकल गई, अल्फा की वैल्यू वहां पर के पर रख दो, तो जब आप यहां पर अल्फा की वैल्यू के पर रख दोगे तो के की जो at the end of the story move अपने पास में जो आ रही वैल्यू 1.86 into ten to the power minus five आ रहा है, 1.86 into ten to the power minus five mole per litre, ठीक है रे भाई, ये वाली कहानी बन रही है। तो इस तरह से इसको सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। मेन काम आपके पास में यहां पर है कि आपको फॉर्मूले पता होने चाहिए, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। पहला फॉर्मूला आपके पास में क्या था, मोलर कंडक्टिविटी वाला, तो ये मोलर कंडक्टिविटी के फॉर्मूले से हमने इस वैल्यू को निकाला। फिर उन्होंने बोल के रखा था डिसोसिएशन कांस्टेंट निकालना है, तो kappa is a K is equal to C alpha one minus alpha. उसके बाद में अल्फा की वैल्यू यहां से निकल जाएगी, अल्फा की वैल्यू को पुट करा, सॉल्व करा, हमारे पास में आंसर आ जाएगा। तो बस रे भाई इतनी सी कहानी है, तो ये लो जी, ये भी डन। इसके बाद बात कर लेते हैं predict the proper product of the electrolysis in each of the following. हर किसी में आपको क्या करना है कि अगर इनका इलेक्ट्रोलिसिस करवाया जाता है तो आपको यह प्रिडिक्ट करना है कि इसमें से क्या बनेगा। पहला कहानी बोलता है कि अगर आपके पास में सिल्वर नाइट्रेट का एक्वस सॉल्यूशन होता है with silver electrode, silver nitrate का आपके पास सॉल्यूशन है सिल्वर इलेक्ट्रोड के साथ में, AgNO3 हमें पता है Ag पॉजिटिव NO3 नेगेटिव में ब्रेकडाउन हो जाएगा। इसके बाद में जो सिल्वर का इलेक्ट्रोड है, तो सिल्वर का इलेक्ट्रोड क्या करता है, सिल्वर है मेटल, तो वो जाना जाता है अपने इलेक्ट्रॉनों को रिड्यूस करने के लिए, अपने में से बाहर निकालने के लिए। तो भाई साहब जरा इसका भी देख लेते हैं कि क्या कहानी निकल कर आ रही है। पहले से मैंने फटाफट से सॉल्व करके रखा हुआ है। देखो भाई साहब, जब आप इसको सॉल्व करोगे ना तो आपके पास में जो Ag पॉजिटिव आयंस है <coughs> सिल्वर नाइट्रेट से टूटे हुए, ये Ag पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन को गेन करके क्या कर लेंगे, Ag बना लेंगे। वहीं पर अगर आप सिर्फ सिल्वर की बात करते हो तो ऐसा काम नहीं चलेगा। दूसरी साइड पर मैंने क्या लगा दिया है, इस शी को लगा दिया। ये क्या है, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। यहां पर अगर इलेक्ट्रॉन गेन किए जा रहे हैं, क्या हो रहा है, ये कैथोड। कैथोड पर क्या परफॉर्म होता है, रिडक्शन। तो भैया यहां पर क्या परफॉर्म हो रहा है, रिडक्शन। रिडक्शन के परफॉर्म होने से यहां मुझे यह बात पता चल रही है कि कैथोड पर सिल्वर डिपॉजिट हो रहा है और हाइड्रोजन गैस बाहर जा रही है। क्या पता चल रहा है रे भाई, कैथोड पर क्या हो रहा है सर, कैथोड पर जो सिल्वर है सॉलिड स्टेट में ये हो रहा है डिपॉजिट, और साथ ही साथ में हाइड्रोजन गैस जो है ये बाहर निकल रही है। ये कैथोड पर हुआ। वहीं अगर एनोड पर बात करता हूं तो एनोड पर क्या होगा, एनोड पर हमारे पास में सिल्वर का इलेक्ट्रोड था, ठीक है। एनोड पर क्या था, ये सिल्वर का आपके पास में इलेक्ट्रोड था। ये सिल्वर का इलेक्ट्रोड जब एनोड पर रिएक्शन करेगा तो ये क्या कर देगा रे भाई, ये यहां पे Ag पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा और Ag पॉजिटिव में कन्वर्ट होते हुए इलेक्ट्रॉनों को रिलीज कर देगा। अगर ये इलेक्ट्रॉनों को रिलीज कर देगा तो धीरे-धीरे सिल्वर क्या होते चले जाएगा, टूटते चले जाएगा। तो आप यहां पर बोलोगे कि सर एनोड पर क्या घटना हो रही है, तो यहां पर एनोड पर घटना यह निकल कर आएगी कि यहां पर जो सिल्वर का इलेक्ट्रोड होगा वो डीकंपोज होना शुरू हो जाएगा, धीरे धीरे करके टूटना शुरू हो जाएगा। तो ये कहानी किसके साथ में रहेगी, AgNO3 के सॉल्यूशन और जो सिल्वर Ag होता है उसके साथ में। ठीक है भैया, क्लियर हो गई बात। नाउ बढ़ते हैं हमारे पास में अगले वाले की तरफ। अगला बोलता है कि एक एक्वस सॉल्यूशन है सिल्वर नाइट्रेट का with platinum electrode, platinum electrode के साथ में। तो पहले ही बता देता हूं, प्लेटिनियम का जो इलेक्ट्रोड होता है वो नेचर में होता है इनर्ट। इनर्ट होने की वजह से ये सिल्वर के जैसा डीकंपोज नहीं होगा, टूटेगा नहीं। और अगर यहां पर ये नहीं टूटेगा तो यहां पर रिएक्शन सिर्फ और सिर्फ एक ही यहीं पर यह देखने को मिलेगी कि एनोड में क्या बोला जाएगा सर, प्लेटिनियम है। प्लेटिनियम नेचर में क्या होता है, इनर्ट होता है। तो इस वजह से सिल्वर की तरह ये टूटेगा नहीं। और अगर ये नहीं टूटेगा तो इसके बदले में क्या डायरेक्शन देखने को मिलेगी सर, यहां पर जिस पानी में आप इसे मिला रहे हो तो उस पानी के अंदर आपके पास रखा हुआ जो OH नेगेटिव है वो इस तरह से कन्वर्ट होगा, H2O बनाएगा और ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को रिलीज कर देगा। तो ये कहानी होती है, ठीक है। आप क्या कर रहे थे, AgNO3 ले रहे थे। AgNO3 में जो सिल्वर नाइट्रेट था NO3 नेगेटिव वो प्लेटिनियम के ऊपर आकर अटैक नहीं कर सकता है। पहले क्या हो रहा था भैया, पहले टूट जा रहा था, एजी एजी पॉजिटिव में टूट रहा था, परंतु पीटी पीटी पॉजिटिव में नहीं टूट पाएगा। क्यों नहीं टूट पाएगा? नेचर कैसा होता है, इनर्ट। तो बस रे भाई इतनी सी कहानी है। नाउ बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ, जिसमें अगला बोलता है a diluted solution of sulphuric acid with platinum electrode. वापस से वही वाली कहानी आ गई, प्लेटिनियम इलेक्ट्रोड की कहानी आ चुकी है। अब देखो भैया यहां पर क्या कहानी होती है। देखो भाई साहब कहानी यहां पर बहुत सिंपल सी है। प्लेटिनियम का इलेक्ट्रोड फिर से नेचर में इनर्ट होने की वजह से रिएक्शन परफॉर्म नहीं करेगा, परंतु दूसरे साइड पर क्या होगा, सल्फ्यूरिक एसिड है जिसमें से अगर आपके पास H पॉजिटिव बन रहा है तो इलेक्ट्रॉन लेकर वो हाइड्रोजन गैस का निर्माण कर लेगा। रिएक्शन कहां परफॉर्म होगी, कैथोड पर। उसी तरह से अगर जिसके अंदर आपने इसको मिला के रखा हुआ है तो जो सल्फ्यूरिक एसिड लिया था आपने, ये ध्यान रखना क्या बोल रहा हूं, जो आपने सल्फ्यूरिक एसिड लेके रखा हुआ था इसकी दो स्टेट हो सकती है। हो सकता है ये सल्फ्यूरिक एसिड डाइल्यूटेड हो, या हो सकता है कि ये जो सल्फ्यूरिक एसिड हो कैसा हो, कंसंट्रेटेड हो। अगर ये डाइल्यूटेड होगा तो इसके अंदर पानी का अमाउंट ज्यादा होगा, अगर ये कंसंट्रेटेड होगा तो इसके अंदर पानी का अमाउंट कम होगा। तो जो सल्फ्यूरिक एसिड तुम यहां पर यूज कर रहे हो, अगर ये डाइल्यूटेड हुआ तो डाइल्यूटेड होने की वजह से क्या होगा कि इसके अंदर पानी का अमाउंट ज्यादा होगा। तो रिएक्शन क्या होगी कि H2O का मॉलिक्यूल ऑक्सीजन गैस को रिलीज करेगा और हाइड्रोजन के आयंस देगा, जिससे कि ये एसिडिक क्या कर देगा, सॉल्यूशन में कन्वर्ट हो जाएगा। वहीं पर अगर ये कॉन्सेंट्रेटेड हुआ तो कॉन्सेंट्रेटेड में क्या होगा, सल्फेट के आयंस निकलेंगे। ये सल्फेट के आयन क्या करेंगे, और ऑक्सीजन को गेन करेंगे, H2O6 2 नेगेटिव में कन्वर्ट होंगे, दो इलेक्ट्रॉन को रिलीज करेंगे और इतना पोटेंशियल ये लोग क्रिएट करते हैं। तो बस रे भाई इतनी सी कहानी होती है। ध्यान रखना प्लेटिनियम जहां जहां पर भी आता है तो प्लेटिनियम अपने इनर्ट नेचर की वजह से रिएक्शन को परफॉर्म नहीं करता है। लास्ट में आया है an aqueous solution of copper chloride with platinum electrode, फिर वही कहानी आ गई। तो रिएक्शन कौन करेगा भाई साहब, रिएक्शन सीधी सी बात है ये क्लोरीन का मामला करेगा। तो भैया क्या करके रखा हुआ है, अगर मैं बात करता हूं CuCl2 की, तो CuCl2 कैसे ब्रेकडाउन होता है, अगर आपने बात करी है CuCl2 की तो ये ब्रेकडाउन होता है Cu2 positive plus twice of Cl negative में। क्या घटना होगी, Cu2 पॉजिटिव जो रहेगा ऑक्सीजन को गेन करेगा और कॉपर के आयन में कन्वर्ट हो जाएगा। वहीं पे H पॉजिटिव जो होगा इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा और हाइड्रोजन गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। <coughs> ये दोनों घटना किसको बता रही है सर, ये दोनों घटना बता रही है रिडक्शन को, क्योंकि जब आप इलेक्ट्रॉन को गेन करते हो that is known as reduction. Reduction कहां पर परफॉर्म होता है सर, रिडक्शन हमेशा परफॉर्म होता है कैथोड पे। तो ये घटना हो रही है आपके पास में कैथोड पर। वहीं पे बात करता हूं Cl नेगेटिव। Cl नेगेटिव क्या करता है? अपना इलेक्ट्रॉन सामने वाले को दे दे रहा है। अगर ये सामने वाले को दे दे रहा है तो इलेक्ट्रॉन बाहर हो जा रहा है और Cl2 गैस बन जा रही है। ये घटना क्या है सर? ये घटना ऑक्सीडेशन है, अपना इलेक्ट्रॉन खुद से बाहर देना। H2O के साथ में क्या हो रहा है? ऑक्सीजन गैस बन रही है, सेम एज इट इज जो यहां पर घटना हुई थी, ठीक है। H2O बार बार यहां इसलिए आ रहा है क्योंकि आप जब भी रिएक्शन को परफॉर्म करते हो डाइल्यूटेड या फिर कंसंट्रेटेड मीडियम पे ही परफॉर्म करते हो, सो फॉर दैट रीजन ये कहानी बनती है। तो कंक्लूजन क्या बोलोगे कि सर क्लोरीन गैस का निर्माण हो जाएगा और कॉपर क्या हो जाएगा आपके पास में डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा। तो बस रे भाई ये सिचुएशन है। तो ये लो जी, ये वाला क्वेश्चन भी डन। नाउ बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो भैया अगला क्वेश्चन जो हमारे पास में है, देखो अब आएगा 24 क्वेश्चन। 24 क्वेश्चन में देके रखा हुआ है give the IUPAC name of the following compounds. ठीक है भाई साहब, आईयूपीएसी नेम बताने हैं फॉलोइंग कंपाउंड्स के, देख लेते हैं क्या क्या नाम होता है। पहली बात तो ये देख लो कि भैया आईयूपीएसी नेम पे जो आपके पास में NH2 ग्रुप होता है इसको बेंजेनेमाइन भी कहा जाता है और एनिलीन भी कहा जाता है। तो पहले ही बोल देना हूं लड़ाई मत करना, अगली अलग अलग किताबों में अलग अलग हिसाब से लिखते हैं। बेंजेनेमाइन भी सही है, एनिलीन भी सही है। अब देखो भाई इसका नंबरिंग करना है। नंबरिंग कहां से हो जाएगा? ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा आपके पास में थ्री। अगर इसका मैं नाम रखता हूं फर्स्ट वाले का तो इसको क्या नाम देते हैं भाई साहब? इसको हम लोग नाम दे देते हैं ए वाला। ठीक है जी। तो यहां पर अगर मैं ए वाले की बात करता हूं तो ए वाले का नाम क्या हो जाएगा? थर्ड पोजीशन पे रखा हुआ है मिथाइल, तो इसका नाम रखा जाएगा थ्री मिथाइल। एंड आप चाहो तो इसको बेंजेनेमाइन लिख सकते हो या चाहो तो इसे एनिलीन भी लिख सकते हो। ठीक है भाई साहब, दोनों ही चल जाएगा, दोनों में ही कोई लफड़ा नहीं है। नाउ बात कर लेते हैं बी वाले की। बी वाले में क्या होगा? दो अमाइन ग्रुप जुड़े हुए हैं, वन टू थ्री फोर, तो क्या हो जाएगा हमारे पास में वन कॉमा फोर पे डाई अमाइन हो जाएगा। ठीक है, तो बी वाले का नाम रखते हैं तो बी वाले का नाम क्या हो जाएगा? बेंजीन वन कॉमा फोर डाई अमाइन। ठीक है, या फिर आप चाहो तो वन कॉमा फोर डाई एनिलीन भी रख सकते हो। नाउ बात कर लेते हैं सी वाले पे। सी वाले पे यहां पर क्या नाम हो जाएगा सर? प्रेफरेंस का ऑर्डर देखें, एनिलीन ग्रुप को पहले मिलेगा, दूसरे नंबर पे ये, तीसरे नंबर पे ये, चौथे नंबर पे ये। चौथे पे क्लोरो है, तीसरे पे नाइट्रो है और पहले पे क्या है हमारे पास में एनिलीन है। तो नाम रखा जाएगा, तो नाम क्या रखा जाएगा? सी से पहले शुरुआत करते हैं फोर क्लोरो, फिर उसके बाद में क्या आ जाएगा आपके पास में, three nitro, four chloro three nitro, और उसके बाद में क्या आ जाएगा हमारे पास में, nth पोजीशन पे ये इथाइल जुड़ा हुआ है। ये देखो बेंजेनेमाइन तो है या एनिलीन तो है, परंतु इसी के नाइट्रोजन वाली पोजीशन पे भी इथेन जुड़ा हुआ है, तो इसके लिए क्या रखा जाएगा आपके पास में, थ्री नाइट्रो, nth पोजीशन पे रखा जाएगा इथाइल, इसको लिखेंगे एन इथाइल, और क्या आ जाएगा आगे, बेंजेनेमाइन या एनिलीन, दोनों में से कुछ भी रख देना रे भाई। उसके बाद बात कर लेते हैं डी वाले की। डी वाले की एक खासियत है सर, ये बेंजीन नहीं है, ये क्या है आपके पास में एक साइक्लो ग्रुप है, और साइक्लो ग्रुप के रिगार्डिंग भी देखा जाए प्रेफरेंस किसको ज्यादा मिलेगी, इस एनिलीन ग्रुप को मिलेगी। तो यहां पर क्या हो जाएगा, वन टू थ्री एंड फोर, नाम क्या रखा जाएगा इसका, four comma four di methyl cyclo, ठीक है। यहां पर ये साइक्लो ग्रुप है, तो साइक्लो ग्रुप के अंदर क्या हो जाएगा आपके पास में, साइक्लो ग्रुप में आपके पास में छह कार्बन है, तो क्या हो जाएगा, साइक्लो हेक्सेनेमाइन, ठीक है। क्या नाम हो जाएगा इसका, four comma four dimethyl cyclohexanamine. अब यहां पर आपके पास में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए क्योंकि ये बेंजीन नहीं है, बेंजीन होता तो एनिलीन और बेंजेनामाइन हम लोगों के पास में नाम के दो चॉइस होती है, परंतु साइक्लो ग्रुप होने की वजह से सीधा सीधा इसका नाम ये रखा जाएगा। नाउ बात कर लेते हैं ई वाले की। अब ई वाले के स्ट्रक्चर को थोड़ा सा समझ के चलो। ये आपके पास में क्या है सर, ये आपके पास में बेंजीन की रिंग है। इस बेंजीन की रिंग के साथ में यहां पर एक सी एच टू ग्रुप जुड़ा हुआ है, आगे एक और सी एच टू ग्रुप जुड़ा है और उसके साथ में क्या है मेरे पास एन एच, और इसके साथ में क्या है सी एच थ्री, ऐसा कुछ है। तो जब इसका नाम रखने पर आते हैं तो नाम रखते टाइम पर selection of longest carbon chain करना है। अगर यहां पर लॉन्गेस्ट कार्बन चेन देखो तो भैया यहां पर सिर्फ दो कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन होने वाली है, क्योंकि ये अपने आप में एक अलग ग्रुप है। तो अब क्या हो जाएगा सर, ये पोजीशन वन, ये वाली पोजीशन टू। नाम अगर मैं इसका रखता हूं तो मैं क्या बोलूंगा कि सर सेकंड पोजीशन पे फिनाइल है। जब कभी भी बेंजीन को एज अ रेडिकल ट्रीट किया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है, फिनाइल कहा जाता है। तो मैं बोलूंगा कि सर सेकंड पोजीशन पे क्या दे के रखा हुआ है, सेकंड पोजीशन पे फिनाइल है और उसके बाद इस नाइट्रोजन के साथ में मिथाइल है। तो आप यहां पर क्या बोलोगे सर, एंथ पोजीशन पे क्या है मेरे पास में, मिथाइल है। तो ये लिख दिया मैंने एंथ मिथाइल।
मेन कार्बन में कितने चेन है, मेन चेन में कितने कार्बन है, दो कार्बन है, तो इसके लिए क्या लिखा जाएगा इसको, इथेन, और फर्स्ट पोजीशन पे अमाइन है, इथेनेमाइन, ये इसका नाम पड़ जाएगा। तो बस रे भाई ये इसके नाम हो जाएंगे A B C and D और ई। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया? तो ये सारे इसके नाम होने वाले हैं। अब भैया देखो लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है, क्वेश्चन नंबर 35, जरा देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 35 क्या बोलता है। अगर मैं बात करता हूं क्वेश्चन नंबर 35 की, अच्छा 34 के और में भी क्वेश्चन है, चलो बहुत अच्छी बात है। पहला क्वेश्चन बोलता है कि कैसे नाइट्रोबेंजीन को नाइट्रोफिनॉल में कन्वर्ट करा जाएगा और एनिलीन को क्लोरोबेंजीन में। और दूसरा क्वेश्चन बोलता है कि इतना इतना इतना, मतलब वो सीक्वेंशियल इक्वेशन हम लोग को देके रखी हुई है। ठीक है भाई, कर लेंगे, कोई बात नहीं। नाइट्रोबेंजीन को आपको क्या करना है, फिनॉल में कन्वर्ट करना है। ओके भैया, देख लेते हैं कैसे किया जाता है। नाइट्रोबेंजीन की अगर मैं बात करता हूं तो नाइट्रोबेंजीन क्या होता है सर? नाइट्रोबेंजीन का मतलब होता है ये रहा बेंजीन, इसके ऊपर क्या जुड़ा हुआ है मेरे पास में NO2 group जुड़ा हुआ है। इसके बाद में इसको किसमें कन्वर्ट करना है भाई साहब, इसको कन्वर्ट करना है हम लोगों को फिनॉल में। तो भैया यहां पर अगर मैं बात करता हूं तो फिनॉल ग्रुप आपके पास में क्या होता है सर? फिनॉल ग्रुप हमारे पास में ये होता है OH वाला। तो बस रे भाई ये कहानी आपके पास में देके रखी हुई है। जब कभी भी इस तरह का क्वेश्चन आप लोगों के पास में आता है तो मैंने स्पेशली अमाइंस चैप्टर के अंदर एक ट्रिक बताई थी जिसमें मैंने हमेशा एक पॉइंट बोल के रखा हुआ है कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपके पास में सबसे रिएक्टिव ग्रुप जो रहता है वो सबसे रिएक्टिव ग्रुप कौन सा होता है हमारे पास में, डाइअजोनियम सॉल्ट। याद रखना, वहां पर मैंने बोला भी था कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो होता है वो क्या होता है मेरे पास में, डाइअजोनियम सॉल्ट। ठीक है, ये वाली कहानी होती है। अगर मैं बात करता हूं कि भैया डाइअजोनियम सॉल्ट बनेगा कैसे, तो डाइअजोनियम सॉल्ट में क्या होता है आपके पास में Na NO2 plus HCl के कॉम्बिनेशन से आप यहां पे डाइअजोनियम सॉल्ट का फॉर्मेशन कर देते हो N2Cl। बहुत ही ज्यादा रिएक्टिव ग्रुप होने की वजह से यहां पर क्या होता है, नाइट्रोजन गैस बहुत जल्दी इवॉल्व हो जाती, बाहर निकल जाती है, जिस वजह से आपके पास में ये कंपाउंड का फॉर्मेशन हो जाता है। इसी वजह से पता है क्या होगा, बी वाला ए वाले से और ज्यादा इजी रहेगा ये टेक्निक के थ्रू। ठीक है, पहले मैं बी वाला सॉल्व कर दूं ताकि क्या हो जाए कि आपको यहां पर हाथों हाथ पता भी चल जाए कि ये कितना आसान होता है, फिर मैं ए वाला यहां पे सॉल्व कर दूंगा। तो भैया बी वाले को जब मैं सॉल्व करने जाता हूं तो बी वाले की कहानी है एनिलीन से हमको क्लोरोबेंजीन में कन्वर्ट करना है। तो कुछ नहीं करना, आपके पास में रखा हुआ है एनिलीन जो कि होता है मेरे पास बेंजीन के ऊपर NH2 वाला ग्रुप, इसके अंदर आपने क्या मिलाया है, Na NO2 प्लस HCl को मिला के रखा हुआ है। NaNO2 प्लस HCl को मिलाने पर यहां पर डाइअजोनियम सॉल्ट N2Cl का निर्माण हो जाएगा। जैसे ही आपके पास में N2Cl का निर्माण होता है तो यहां पर आप क्या यूज करने वाले हो, यहां पर यूज करने वाले हो सैंडमायर्स रिएक्शन। तो सैंडमायर्स रिएक्शन को जब कभी भी आप यहां पर परफॉर्म करवाओगे तो Cu2Cl2 की प्रेजेंस में आपका जो डायअजोनियम सॉल्ट है वो नाइट्रोजन गैस को कर देगा रिलीज और बदले में क्या बना देगा, बदले में बना देगा क्लोरोबेंजीन। ठीक है रे भाई, तो बस रे भाई ये वाला इतना इजी है, बी वाला ज्यादा आसान है इसलिए पहले मैंने करवा दिया। अब देखो यहां पर क्या है, नाइट्रोबेंजीन है। अब देखो इसी प्रोसेस को थोड़ा सा हमको डिफरेंस करना पड़ेगा। <clears throat> नाइट्रोबेंजीन को पहले मुझे किसमें कन्वर्ट करना पड़ जाएगा, एनिलीन में कन्वर्ट करना पड़ जाएगा। ऑक्सीजन को हटाना है, हाइड्रोजन को जोड़ना है, तो वहां पर मुझे परफॉर्म करवाना पड़ेगा रिडक्शन। एक बार वो वाली घटना हो जाएगी तो उस घटना के बाद में हमारे पास में गाड़ी आगे बढ़ जाएगी। ठीक है भाई साहब, क्लियर हुई बात? ठीक है जी, चलो फर्स्ट वाले क्वेश्चन को कर लेते हैं, कुछ एक्स्ट्रा काम नहीं करना, इसी में ही हमारा सारा काम हो जाएगा। देखो भाई साहब क्या कंडीशन करके रखी हुई है यहाँ पे। अगर मैं ये बोलता हूं कि ये रिएक्शन यहां की बजाय चालू होती नाइट्रोबेंजीन पे, तो नाइट्रोबेंजीन पे क्या होता है NO2। यहां पर अगर इस रिएक्शन को करवाया जाता in the presence of SN and hydrogenation इसका करवा दिया जाता, तो ऑक्सीजन को हटके हाइड्रोजिनेशन से बनता एनिलीन, एनिलीन से बनता डाइअजोनियम सॉल्ट, और जो सैंडमेयर रिएक्शन आप लोगों ने यहां पे परफॉर्म करवा के रखी है ना, इस सैंडमेयर रिएक्शन में Cu2Cl2 या CuCl कुछ भी आप ले सकते हो। इसकी जगह अगर मैं यहां पर कंपाउंड को थोड़ा सा चेंज कर देता हूं, इसकी जगह मैं क्या रख देता हूं, मैं वाटर का मॉलिक्यूल रख देता हूं। तो वाटर का मॉलिक्यूल रखने पर क्या होगा, नाइट्रोजन गैस इवॉल्व हो जाएगी, साथ ही साथ में HCl बाहर चला जाएगा और यहां पर क्या आ जाएगा, OH आ जाएगा। तो सिंपल सा फिनॉल का आपके पास में फॉर्मेशन हो जाएगा। देखो वही वाला काम था, बस एक स्टेप इधर बढ़ाई है और एक रिएजेंट वहां पर से कम करके रखा है, हमारे पास में प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो चुका है। ठीक है भैया, क्लियर हो गई बात। चलो जी, फिर इसी बात पे अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास में सीक्वेंशियल रिएक्शंस हैं, जिसके अंदर एबीसीडी की कहानी आपके पास में चल रही है और आपको बताना है यहां पर क्या कहानी होने वाली है। अब भाई साहब यहां पर आयोडीन दे के रखा हुआ है, तो यहां एक गलती कर दी है इन्होंने। एक गलती क्या करके रखी है कि यहां पर मिथाइल आयोडाइड बनेगा, तब जाके गाड़ी पूरी होगी। रेड फास्फोरस है, आयोडीन है। रेड फास्फोरस और आयोडीन क्या करता है भैया, यहाँ पे रिडक्शन को परफॉर्म करवाता है। ठीक है, कोई एक ग्रुप निकला होगा, उसकी जगह आयोडीन आया होगा, ठीक है, कहीं से कुछ निकला होगा। तो अब देखो भाई साहब यहां पर कहानी क्या होती है कि आयोडीन आपके पास में क्या होता है, एक न्यूक्लियोफाइल ग्रुप की तरह बिहेव करता है, आई नेगेटिव होता है, तो उसने किसी न्यूक्लियोफाइल को ही रिप्लेस करके रखा होगा। एक्चुअली में HNO2 जो होता है उसका यूज किया जाता है एज अ OH ग्रुप को रिप्लेस, OH ग्रुप को क्रिएट करने के लिए। तो देखो मैं उल्टी रिएक्शन चला रहा हूं, आपके पास में रखा हुआ है CH3I और ये जो CH3I है ये बना है किसके प्रेजेंस में, ये बना है रेड फास्फोरस एंड आयोडीन के प्रेजेंस में। तो भैया इसके पहले क्या होगा, इसके पहले आपके पास रखा होगा CH3OH। ये CH3OH क्या होता है, ये HNO2 के प्रेजेंस में आपके पास में फॉर्म हो जाता है। ठीक है, यहां तक हमारे पास बन गया। बी क्या है हमारे पास में, ब्रोमीन और सोडियम हाइड्रोक्साइड ये प्रेजेंट होता है। ब्रोमीन और सोडियम हाइड्रोक्साइड, देखो भाई साहब कहीं ना यहां पर भी काम रहता ना, हाँ ठीक है, यहां पे भी काम देके रखा हुआ है। इसका काम क्या रहता है कि जो ब्रोमीन होता है ना, ये ब्रोमीन बेस की प्रेजेंस में हमेशा जितने भी आपके पास में अमाइड ग्रुप होते हैं C H three C double O N H two, तो इसका काम क्या होता है कि ये अमाइड ग्रुप को अमाइन ग्रुप में कन्वर्ट करता है। मतलब ये जो बीच वाला हिस्सा है ना सी डबल बॉन्ड ओ वाला, ये हिस्सा ये ब्रेकडाउन करके क्या बना देता है, C H three and N H two बना देता है। ठीक है भाई साहब, जरा इसको भी मैं इरेज कर देता हूं। तो ये बना देता है C H three and N H two, ये इस तरह से इसका फॉर्मेशन करता है। तो क्या क्या बात हो गई, पहले आपके पास में रखा था C H three C double bond O N H two, जो कि एक अमाइड ग्रुप था। अमाइड ग्रुप से आपके पास में जब इसका ब्रोमिनेशन करवा दिया in the presence of basic medium, तो ये किसमें कन्वर्ट हो चुका है, अमाइंस में। और अमाइंस का जब आपने यहां पर एच एन ओ टू के साथ में रिएक्शन करवाया तो वो अल्कोहल में कन्वर्ट हो चुका है और at the end of the story वो मिथाइल आयोडाइड में कन्वर्ट हो चुका है। ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गई बात। अब देख लेते हैं बी वाले क्वेश्चन पे। तो बी वाले क्वेश्चन में डाइल्यूटेड HNO3 है, मतलब ये क्या परफॉर्म करवा रहा होगा, ऑब्वियस बात है सर ये यहां पे नाइट्रेशन परफॉर्म करवाता है। Sn प्लस HCl क्या करवाता है, रिडक्शन को परफॉर्म करता है। और रिडक्शन कहां पर हो जाएगा, आपके पास में जहां ऑक्सीजन प्रेजेंट होगा उसको हटाकर हाइड्रोजन आ जाएगा। NaNO2 प्लस HCl को जब बॉईल करते हैं तो ये क्या करता है, पहले बनाता है डाइअजोनियम सॉल्ट इनके प्रेजेंस में, और बॉईल करने पर नाइट्रोजन गैस निकल जाती है और आपके पास में क्या बन जाता है, क्विनॉल बन जाता है। तो इसको क्या कहा जाता है, क्विनॉल कहा जाता है। अब भैया इसको भी मैं बना दूं, इसको मैं ऊपर लिख दे रहा हूं ये बी वाले को। तो सबसे पहले आपके पास में क्या है, दो OH ग्रुप का क्विनॉल बनाना है। तो आपके पास में एक पहले ही यहां पर फिनॉल प्रेजेंट होगा। तो भैया हमारे पास में प्रेजेंट होता है ये फिनॉल, ये क्या हो चुका है हमारे पास में ए। अब इस फिनॉल पे क्या कराया है, डाइल्यूटेड HNO3 मिलाया है। डाइल्यूटेड HNO3 जब कभी भी आप यहां पर मिलाते हो, ठीक है, डाइल्यूटेड HNO3, तो ये क्या देता है, नाइट्रो ग्रुप देता है, जो कि NO2 पॉजिटिव एक इलेक्ट्रोफिलिक ग्रुप होता है। ये NO2 पॉजिटिव कहां जाएगा सर, ये पैरा पोजीशन पे चला जाएगा। तो यहां पर अगला जो कंपाउंड फॉर्म होगा वो ये होगा कि सर फिनॉल ऊपर बना हुआ है, नाइट्रो ग्रुप यहां नीचे जुड़ गया, ये क्या बन चुका है, बी। अब इस पे क्या करके रखा आपने, SN और HCl के प्रेजेंस में रिडक्शन को परफॉर्म करवाया है। जैसे ही आप यहां पे रिडक्शन को परफॉर्म करवाते हो SN और HCl के प्रेजेंस में, तो यहां पे ये जो ग्रुप होगा ये यहां पे NO2 में से ऑक्सीजन को छोड़कर या ऑक्सीजन को छीनकर इसे एनिलीन ग्रुप में कन्वर्ट कर देगा। तो ये बन चुका है मेरे पास में सी वाला प्रोडक्ट। और at the end of the story आपके पास में क्या है, NaNO2 प्लस HCl को साथ में रखकर बॉइल करा। तो ध्यान रखना पहले सिर्फ ऊपर वाली स्टेप यहां OH को N2Cl में कन्वर्ट करती है डायअजोनियम सॉल्ट में, और उसके बाद में जब आप बॉइल कर देते हो, ठीक है, जब आपने क्या करके रखा हुआ है इसको NaNO2 प्लस HCl के साथ मिलाया, फिर इसे बॉइल कर दिया, तो इसने क्या बना दिया है, इसने यहां पर बना दिया है क्विनॉल। ऊपर भी OH और नीचे भी क्या हो जाएगा, OH आ जाएगा। ठीक है भाई साहब, ये कहानी है, क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। ठीक है जी। चलो सी वाला भी देख लेते हैं। सी वाला भी सेम पहले वाले की तरह दिखाई दे रहा है भाई साहब। यहां पर क्या है, अल्कोहल है HNO2 की प्रेजेंस में। यहां पर मैंने पहले बताया था HNO2 की प्रेजेंस में अगर अल्कोहल बनता है तो इसके पहले वाली जो स्टेप होती है वहां पर ऑब्वियस बात है क्या प्रेजेंट होता है, अमाइन ग्रुप प्रेजेंट होता है। C2H5OH है। ये सी वाले को भी मैं उल्टा चलाता हूं भैया, सी वाले क्वेश्चन को। तो सी वाले क्वेश्चन को अगर मैं उल्टा चलाऊंगा, अरे इरेज हो जा, सी वाले क्वेश्चन को अगर मैं उल्टा चलाता हूं तो सी वाले को उल्टा चलाने पर क्या होगा कि मैं बोलूंगा सर मेरे पास में रखा हुआ है C2H5OH। अब आपने क्या करके रखा हुआ है, यहां पर HNO2 ग्रुप डालकर इसे बनाया है, तो ये किस चीज से बना होगा, ये बना होगा C2H5NH2 अमाइन ग्रुप से बना होगा। इसके पहले क्या यूज करके रखा है, ब्रोमीन इन बेसिक मीडियम, तो यहां Br2 और KOH। तो ये क्या करता है सर, ये जो ब्रोमीन है ये अमाइड ग्रुप को अमाइन ग्रुप में कन्वर्ट कर देता है। तो आपके पास में क्या बना हुआ होगा, यहां पर बना होगा आपके पास में C two H five C double bond O और NH2, ये क्या हो गया, अमाइड ग्रुप आपके पास में हो चुका है। At the end of the story किसी चीज को गर्म करा है, गर्म करके ये बी का फॉर्मेशन करके रखा हुआ है। अब भैया गर्म किसको करा होगा, यहां पर अगर आप किसी चीज को गर्म करके आप उसको अमाइड फॉर्म पे लेकर आते हो तो बेसिकली वो होता है सॉल्ट, क्योंकि गर्म करने पर यहां पर क्या होगा, सॉल्ट भी कौन सा, ऑक्सी सॉल्ट होता है, क्योंकि गर्म करने पर क्या होता है कि यहां पर जो गैसेस होती हैं वो बाहर निकल जाती हैं। तो यहां पर सॉल्ट जो आपके पास में होता है ना वो होता है C two H five C double bond O, फिर आता है O और NH4 आ जाता है, जहां पर ये वाला ऑक्सीजन नेगेटिव और ये वाला हाइड्रोजन क्या होता है, पॉजिटिव। तो क्या होगा, यहां से दो हाइड्रोजन जाएंगे, यहां से एक ऑक्सीजन जाएगा, जिस वजह से यहां गर्म करने पर H2O बाहर चला जाएगा और H2O बाहर जाने पर आपके पास अमाइड बनेगा। फिर उस पर आपने क्या करा है, अमाइन बनाया और अमाइन से क्या कर दिया है, अल्कोहल का फॉर्मेशन कर दिया है। तो ये रही हमारे पास में इसकी सीक्वेंशियल इक्वेशन। ठीक है भाई साहब, क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। तो बस रे भाई, ये इसका और वाला क्वेश्चन था। अब अगर मैं बात कर लेता हूं यहां पे अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर 35, वो क्या बोलता है, क्वेश्चन नंबर 35 बोलता है T half of the reaction increases with increase in the initial concentration, what is the order of reaction? Simple है, ये क्या हो जाएगा सर? ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, ठीक है। ये जितनी भी घटनाएं होती हैं वो कहां पर होती हैं सर? ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन पे होती है। लो रे भाई, कहानी खत्म। Name one ion whose central atom has the sp3 d3, मतलब आउटर शेल वाला है यहाँ पे, तो वो आयन आपके पास में क्या होता है? Xe F seven minus one, ठीक है, जिनॉन का आयन होता है Xe। अब देखो चाहो तो आप इसका हाइब्रिडाइजेशन भी निकाल कर देख सकते हो। तो जिनॉन सात फ्लोरीन के साथ में क्या करता है? रिएक्शन कर रहा है। अगर ये सात फ्लोरीन के साथ में रिएक्शन कर रहा होगा तो ऑब्वियस बात है सर जिनॉन कुछ ऐसा दिखाई देगा, एक दो तीन चार पांच छह और सात विथ नेगेटिव चार्ज। अगर तुम इसका स्टेरिक नंबर निकालते हो तो स्टेरिक नंबर पे क्या है आपके पास में, यहां पे सात सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है भाई साहब। स्टेरिक नंबर ऐसे निकालते हैं ना, number of sigma bond plus number of lone pair, तो यहां पर सात सिग्मा और जीरो लॉन पेयर हो रहे हैं, मतलब आंसर आ जाएगा सेवन। क्या हो जाएगा? sp3d3। ये वाली कहानी हो चुकी है। नाउ अगले वाले पे बात कर लेते हैं। अगला वाला बोलता है write the structure of the compound whose IUPAC name is cyclopentane three ene one ol. ये कहानी दे के रखी हुई है। अब क्या होगा भैया, इसका नाम कैसे रखा जाएगा? इसका नाम अगर मैं यहां पे रखता हूं, इसको मैं इरेज कर दूं, ये तो पता चल गया ना कंपाउंड का नाम क्या है। नाउ अगले वाले क्वेश्चन की मैं यहां पर बात करता हूं, तो अगले वाले क्वेश्चन के रिगार्डिंग सिचुएशन ऐसी है कि कंपाउंड एक साइक्लोपेंट ग्रुप है। साइक्लोपेंट ग्रुप का मतलब क्या होता है कि सर आपके पास में एक साइक्लिक ग्रुप है जो पांच कार्बन की रिंग से बनता है, तो साइक्लोपेंट हो गया। थर्ड पोजीशन पे डबल बॉन्ड है और फर्स्ट पोजीशन पे ऑल मतलब अल्कोहल है। तो पहली पोजीशन अगर इसको मान लेता हूं OH ऑल आ जाएगा और थर्ड पोजीशन पे क्या है, डबल बॉन्ड है। तो ये लो भैया पेंट साइक्लोपेंट थ्री इन वन ऑल इसका निर्माण हो चुका है। नाउ इस वाले ग्रुप की बात करते हैं, write the IUPAC name of the compound. क्या होगा? Selection of longest carbon chain. सबसे लंबी कार्बन चेन कौन सी होगी? ये वाली। अल्डिहाइड ग्रुप को क्या करना है, इसके अंदर शामिल करना है। नंबरिंग कहां से दी जाएगी सर? यहां से वन टू थ्री और फोर। क्या नाम हो जाएगा सर? थर्ड पोजीशन पे अमाइन ग्रुप आपके पास में दे के रखा हुआ है और थर्ड पोजीशन पे अमाइन ग्रुप, इसको आगे प्रीफिक्स में लिखेंगे तो थर्ड पोजीशन पे अमीनो बोला जाएगा। और कितने कार्बन है? मेथ एथ प्रॉप ब्यूट। तो यहां पर क्या हो जाएगा? ब्यूटेन। और अल्डिहाइड के लिए क्या होता है? अल होता है। तो थ्री अमीनो ब्यूटेनल ये इसका नाम हो जाएगा। इतना आप लोग लिख सकते हो, लिख लेना भैया। अगली कहानी, the second and third rows of the transition elements resemble each other much more than they resemble the first row, explain why. ये बोलता है कि जो सेकंड और थर्ड रो होती है ट्रांजिशन Elements की ज्यादा रिजेंबल करती है much more than they resemble the first row, why. तो भैया उसके अंदर क्या कहानी होती है, हम लोगों ने पहले भी देख के रखा हुआ था। रीजन क्या था, वही कॉन्ट्रैक्शन वाला कि second and third row transition element क्या होता है, ज्यादा रिजेंबल करता है, ठीक है। रीजन क्या हो जाएगा भाई साहब, वही कॉन्ट्रैक्शन वाली कहानी। लेफ्ट टू राइट जाने पर साइज होता है छोटा, और छोटा साइज होने की वजह से क्या होता है, वहां पर शील्डिंग इफेक्ट क्रिएट होता है, और शील्डिंग इफेक्ट की वजह से ही यहां पर ये ज्यादा एक दूसरे से रिजेंबल कर सकते हैं। ठीक है भाई साहब, बस इतनी इतनी घटनाएं हैं, क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। और अगर ये आप लोगों को यहां पर समझ में आ गया है, इनऑर्गेनिक Chemistry में तो वैसे होता वही है मैक्सिमम टाइम। अगर मैं बात करता हूं ना कि जो टेबल होती है उसमें कुछ आपको उल्टा सीधा देखने को मिलता है, तो उसका मेन रीजन तो वही होता है कि वहां पर शील्डिंग इफेक्ट आ चुका है, फॉर दैट रीजन ये कहानी होती है, क्योंकि वही पुअर शील्डिंग इफेक्ट कॉन्ट्रैक्शन को भी जनरेट करवाता है। और अगर ये हमारे पास में हो गया है कंप्लीट, तो इसी के कंप्लीशन के साथ में ही हमारा यहां पे हो चुका है लेक्चर एंड। ये हो चुका है आपके पास में Sample Paper 1। ऐसे आगे और भी Sample Paper आएंगे, जब तक आपकी एग्जामिनेशन नहीं चलती है तब तक सब कुछ आपके पास में बहुत सारा कंटेंट आपको मिलते चले जाएगा। और ये सारा कंटेंट आपको मिलेगा कहां पे, सिर्फ Step Up Academy पे, जहां पे आपको सिर्फ क्लास 11 12 ही नहीं, क्लास 6 से लेकर 12 तक के सारे स्टेट बोर्ड एग्जामिनेशन का सारा कंटेंट आपको मिलेगा। इसके अलावा जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस होते हैं उसकी भी आपको सारी चीजें यहां पर अवेलेबल हो जाएंगी। और इसी अवेलेबिलिटी के साथ मैं करता हूं मैं इस वीडियो को एंड। मिलता हूं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को टाटा बाय बाय।